हेलो स्टूडेंट्स, कैसे हैं आप लोग? आप सभी का NCERT TUTORIAL में स्वागत है। आज का वीडियो अत्यंत महत्वपूर्ण होने जा रहा है और यह वीडियो इंटरेस्टिंग भी है। इसमें हम लोग क्या स्टडी करेंगे? इसमें हम लोग class 8 का चैप्टर 7 के बारे में स्टडी करेंगे। इसका जो हेडिंग है वह है conservation of plants and animals. किसके बारे में बताया गया है? प्लांट्स ऑफ एनिमल्स के कंजर्वेशन के बारे में बताया गया है। वैसे ही स्टूडेंट्स भी इस वीडियो को देख सकते हैं जो किसी प्रकार के कॉम्पिटेटिव एग्जामिनेशन का तैयारी कर रहे हैं। चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले मैं अपने प्यारे बच्चों के लिए क्या करता हूँ, बोर्ड एडजस्ट कर लेता हूँ। आप लोग वीडियो में लास्ट तक बने रहेंगे और वीडियो को लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। कहीं पे भी कोई डाउट हो तो आप कमेंट करके पूछेंगे। मेरे प्यारे बच्चों आइए ध्यान दीजिए यहाँ पे। We saw in class 7 that Paheli and Boojho had visited the forest along with Professor Ahmad and Tibu. देखो class 7 में ही आप लोग पढ़ चुके हैं कि पहेली और बूझो और टीबू कहाँ पे घूमने जाते हैं, कहाँ पे घूमने जाते हैं? फॉरेस्ट में। कहाँ पे? फॉरेस्ट में, मतलब जंगल में। किसके साथ घूमने जाते हैं? प्रोफेसर अहमद के साथ। और वो जो कहानी है उसको ये लोग दूसरे के साथ, मतलब अपने क्लासमेट्स के साथ शेयर करने के लिए बहुत उत्सुक हैं, बहुत ईगर हैं। They were eager to share their experiences with their classmates ना, अपने दोस्तों के साथ उन बातों को शेयर करने के लिए वे बहुत उत्सुक हैं। Other children in the class were also eager to share their experiences as some of them had visited Bharatpur sanctuary. अब देखो क्या है, उस क्लास के दूसरे बच्चे जो हैं वे भी अपना एक्सपीरियंस दूसरे के साथ शेयर करने के लिए ईगर है, मतलब अपने अनुभव को दूसरे बच्चों को बताना चाहते हैं। अब जो बच्चा भरतपुर सेंचुरी गया है, देखो सबसे पहले थोड़ा सा यहाँ पे समझ लेते हैं कि भरतपुर सेंचुरी कहाँ पे है, ठीक है। ये कहाँ पे है? राजस्थान में है। और ये बर्ड्स के लिए, माइग्रेटरी बर्ड्स के लिए बहुत फेमस है ना भरतपुर सेंचुरी जो है। Some others had heard about Kaziranga National Park, Lokchao Wildlife Sanctuary, Great Nicobar Biosphere Reserves and Tiger Reserve etcetera. अब इसमें से कुछ दूसरे बच्चे जो हैं वे क्या हैं कि अलग-अलग नेशनल पार्क्स के बारे में और बायोस्फीयर रिजर्व्स के बारे में सुन रखे हैं, जिसमें से कुछ का नाम यहाँ पे दिया हुआ है। काजीरंगा नेशनल पार्क पहला नाम आता है। ये जो काजीरंगा नेशनल पार्क है ना, ये आसाम में है। कहाँ पे? आसाम में सिचुएटेड है। और ये किस चीज़ के लिए है? सिंगल हॉर्न किसके? राइनोसेरोस के लिए बहुत फेमस है, ठीक है। और लोकचाऊ वाइल्ड लाइफ सेंचुरी जो है ये भी कहाँ पे है? आसाम में सिचुएटेड है। ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर जो है, ग्रेट निकोबार बायोस्फीयर ये कहाँ पे है रिजर्व? ये अंडमान एंड निकोबार में है। कहाँ पे है? अंडमान एंड निकोबार में। और इसी तरह से हम लोग कुछ बच्चे क्या थे जो टाइगर रिजर्व में घूम के आए थे, वे भी अपने एक्सपीरियंसेस को क्या करना चाहते हैं, they also want to share ना।
चलो हम लोग आगे देखते हैं इसमें क्या है, आगे हम लोग समझते हैं। What is the purpose of making national parks. अब देखो यहाँ पे ये जो लड़की है, कौन कौन है पहेली, ये पूछना चाहती है कि what is the purpose of making national parks. आखिर नेशनल पार्क बनाने का उद्देश्य क्या है ना, क्यों नेशनल पार्क को बनाया जाता है और साथ ही वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज को क्यों बनाया जाता है एंड बायोस्फीयर रिजर्व्स को क्यों बनाया जाता है। मतलब ये जो तीनों हैं, इन तीनों की रचना क्यों की जाती है, इसके बारे में ये बच्ची जानना चाहती है। तो इस प्रश्न का उत्तर अब हम लोग आगे की कड़ी में लेंगे, ठीक है। चलो थोड़ा नीचे चलते हैं और इसको अच्छे से समझने का कोशिश करते हैं। चलो अब हम लोग नेक्स्ट हेडिंग लेते हैं 7.1। इसमें हमारा जो हेडिंग है उसमें बताया गया है किसके बारे में, डिफॉरेस्टेशन एंड इट्स कॉजेज। ठीक है, किस चीज पे चर्चा की गई है, डिफॉरेस्टेशन एंड इट्स कॉजेज। मतलब जो जंगल कट जा, कट रहे हैं, जंगल की जो कटाई निरंतर चल रही है उसके बारे में और उसके क्या कारण है, मतलब जो जंगल घट रहे हैं उसके क्या कारण है उसके बारे में चर्चा की गई है। Great variety of plants and animals exist on earth. देखो ये जो धरती है यहाँ पे विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे और जंतु पाए जाते हैं। They are essential for the well being and survival of mankind. और ये जितने भी पेड़ पौधे और जंतु हैं ना, हम लोगों के जीवन यापन के लिए बहुत जरूरी हैं, ठीक है। क्योंकि पेड़ पौधों से हमें विभिन्न प्रकार की संसाधन, बहुत सारे चीज़ प्राप्त होते हैं। जैसे पेड़ से हमको लकड़ी, जलावन की लकड़ी मिलती है, घर बनाने वाले फर्नीचर की लकड़ी मिलती है, साथ ही साथ उससे दवा हमको मिलता है, विभिन्न प्रकार के फैक्ट्रीज के लिए उससे रॉ मटेरियल मिलता है। तो इस तरह से इनका जो है ना हमारे जीवन में बहुत महत्वपूर्ण योगदान है। They are essential for the well being and survival of mankind. यहाँ तक आप लोग बात समझ चुके होंगे। Today a major threat to survival of these organisms is deforestation. और ये जो डिफॉरेस्टेशन वर्ड है ना, ये आज क्या है, सबसे बड़ा थ्रेट बना हुआ है किसके लिए, एनिमल्स के लिए और प्लांट्स के लिए। क्योंकि डिफॉरेस्टेशन के कारण प्लांट्स भी क्या हो रहे हैं, खत्म हो रहे हैं और साथ ही साथ एनिमल का भी जीवन नष्ट हो रहा है। We know that deforestation means clearing of forests and using that land for other purposes. देखो डिफॉरेस्टेशन का अर्थ यहाँ पे बहुत अच्छे से क्लियर समझाया गया है और इस डिफिनीशन को ही आप क्या करेंगे, इस डिफिनीशन को आप याद रखेंगे। कहाँ से है, we know that deforestation means, हम लोग जानते हैं कि डिफॉरेस्टेशन का अर्थ होता है, क्या अर्थ होता है, क्लियरिंग ऑफ फॉरेस्ट्स, मतलब फॉरेस्ट को क्लियर करना, पेड़ों को काट करके और वहां की जमीन को साफ करना, and using that land for other purposes, और वह जो जमीन है, साफ किया हुआ जमीन है, उसको दूसरे पर्पस के लिए उपयोग में लाना। या तो उसमें आप घर बना सकते हैं, भवन निर्माण कर सकते हैं, या कोई फैक्ट्रीज खोल सकते हैं, या फिर खेती बाड़ी के लिए उसका उपयोग कर सकते हैं। तो ये जो प्रोसेस है इसको हम लोग क्या बोलते हैं, डिफॉरेस्टेशन बोलते हैं। Trees in the forest अब आगे देखो, trees in the forest are cut for some of the purposes mentioned below, ठीक है। देखो कुछ यहाँ पे ऐसे उद्देश्यों की चर्चा की गई है जिसके लिए हम लोग क्या करते हैं, पेड़ को निरंतर काटते हैं। चलो लेते हैं एक एक करके। सबसे है, सबसे पहले है प्रोक्योरिंग लैंड फॉर कल्टीवेशन, ठीक है। जो जमीन है उसको अपने कब्जे में, अधिकार में लिया जाता है पेड़ों को काट करके। किसके लिए? सबसे पहला नंबर कल्टीवेशन के लिए। किसके लिए? कल्टीवेशन के लिए ना, मतलब खेती बाड़ी करने के लिए। आगे देखो, बिल्डिंग हाउसेज एंड फैक्ट्रीज, घर का निर्माण करने के लिए। किसके लिए? घर का निर्माण करने के लिए और साथ ही साथ फैक्ट्रीज बनाने के लिए। तीसरा है मेकिंग फर्नीचर और यूजिंग वुड एज फ्यूल, और साथ ही साथ लकड़ी के सामग्री को बनाने के लिए, फर्नीचर बनाने के लिए साजो सामान, और साथ ही साथ किसके लिए, ईंधन की आवश्यकता को पूर्ण करने के लिए हम लोग क्या करते हैं, जंगल को काटते हैं ना। यहां तक बात सबको समझ में आ रही है? चलो चलो मेरे बच्चों आगे हम लोग देखते हैं। Some natural causes of deforestation are forest fires. क्या है? Some natural causes of deforestation are forest fires and क्या है, सीवर ड्राउट्स ना। देखो पहला नंबर जो फॉरेस्ट जो घट रहा है, मतलब जो डिफॉरेस्टेशन हो रहा है, इसके दो मुख्य कारक हैं, ठीक है। पहला क्या है? पहला तो है नेचुरल कॉज। क्या है? नेचुरल कॉजेज हैं, मतलब प्राकृतिक कारण है। और दूसरा क्या है? मैन मेड कारण है, ठीक है। तो प्राकृतिक कारण के बारे में अभी हम लोगों ने चर्चा कर लिया, ठीक है। कौन कौन से कारण है? सबसे पहला नंबर प्राकृतिक कारण है हमारे पास फॉरेस्ट फायर्स, मतलब जंगल की आग ना। क्या होता है, जो बड़े क्षेत्र में जंगल फैली हुई रहती है तो वहां पे कभी-कभी आग लग जाता है और उस आग के लगने से पूरा जंगल का जंगल जल के समाप्त हो जाता है। और उसके बाद क्या होता है, सीवर ड्राउट्स, ठीक है। बहुत अधिक अगर सूखा पड़ गया तो क्या होते हैं, पेड़ सूख जाते हैं और मर जाते हैं। तो ये दो मुख्य कारण है नेचुरल कॉज ना, जिसके चलते क्या होता है, डिफॉरेस्टेशन होता है। और बाकी जो है मैन मेड कॉज, उसके बारे में हम लोग ऑलरेडी चर्चा कर चुके हैं। चलो अब हम लोग आगे देखते हैं। Now we have activity 7.1, ठीक है। देखो हमारे पास एक्टिविटी 7.1 है, add more causes of deforestation to your list and classify them into natural and man made, ठीक है। आप और भी अभी मैं हम लोग जितने 4 या 6 कॉज के बारे में क्या किए हैं, चर्चा कर चुके हैं। आप अपना कॉपी निकालेंगे और उसमें जितना भी आपको कॉज समझ में आता है, you can make a list for those causes. Clear है? चलो हम लोग आगे चलते हैं मेरे प्यारे बच्चों। Now we have another heading, that is consequences of deforestation. What are the consequences of deforestation ना? डिफॉरेस्टेशन होगा तो उसका क्या प्रभाव होगा, क्या परिणाम निकलेगा, इसके बारे में अब हम लोग पढ़ते हैं, कॉन्सिक्वेंस के बारे में समझते हैं। कहता है कि Paheli and Boojho record the consequences of deforestation. Paheli और बूझो जो हैं वो डिफॉरेस्टेशन के प्रभाव, मतलब उसका क्या परिणाम निकल सकता है, उसको फिर से याद करने का कोशिश करते हैं। The They remembered that deforestation increases the temperature and pollution level on the earth. वे याद करते हैं कि जब जंगल कटता है तो धरती पे क्या होने लगता है, धरती पे सबसे पहले टेम्परेचर बढ़ने लगता है, जो अर्थ है वहां पे टेम्परेचर इंक्रीज करने लगता है और साथ ही साथ पॉल्यूशन लेवल भी बढ़ जाता है। ये दो बातें आप लोगों को समझ में आ रही होगी। तो सबसे पहला महत्वपूर्ण बिंदु ये है कि इसका डिफॉरेस्टेशन होने के बाद उसका यह परिणाम होगा। It increases the level of carbon dioxide in the atmosphere. और इससे क्या होता है, सबसे पहला नंबर क्या होगा, अब जब डिफॉरेस्टेशन होगा तो धरती का टेम्परेचर तो पहले बढ़ेगा ही बढ़ेगा और साथ ही साथ किस चीज का, पॉल्यूशन लेवल भी बढ़ेगा। पॉल्यूशन लेवल जब बढ़ेगा तो आपको पता होगा कि वहां पे कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा ऑटोमेटिक बढ़ेगी और जब कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ेगी तो आगे क्या होगा हम लोग समझने का कोशिश करते हैं, ठीक है। Ground water level also gets lowered. और जब पेड़ कट जाते हैं तो देखो पेड़ का एक खासियत होता है कि जहां पे बहुत ज्यादा पेड़ होते हैं ना, कैपिलरी एक्शन के कारण पेड़ के जड़ों के नीचे क्या होता है, पानी जो होते हैं, रेन वाटर जो होते हैं, उनका हार्वेस्टिंग होते रहता है, ठीक है। और वे कैपिलरीज में ग्राउंड, ग्राउंड लेवल पे जो ग्राउंड के भीतर जो क्या है, वाटर लेवल को मेंटेन करके रखते हैं ना। और जब पेड़ कट जाएगा तो ये जो वाटर है, रेन वाटर जो है, ये हार्वेस्ट होकर के ग्राउंड के नीचे नहीं जाएंगे, मतलब उनका रिसाव नहीं होगा, तो उनका क्या होगा, लेवल धीरे धीरे डाउन होने लगेगा, ground level also gets lowered, तो वो क्या होगा, धीरे धीरे नीचे चला जाएगा। आप लोग बात को समझ गए होंगे। They know that deforestation disturbs the balance in nature. और एक और बात है कि जब डिफॉरेस्टेशन होगा तो नेचर में बैलेंस भी बिगड़ जाएगा। कैसे? क्योंकि उसमें क्या होगा, कुछ ऐसे प्लांट्स होंगे या फिर कुछ ऐसे एनिमल्स होंगे जो पूरी तरह से खत्म हो जाएंगे, उनकी मृत्यु हो जाएगी। और आप पढ़े होंगे कि जैसे मान लो एक फॉरेस्ट है, फॉरेस्ट में कुछ छोटे से कीड़े, एक छोटे कीड़े पे ही चर्चा कर लेते हैं। तो सबसे पहले क्या है, वहां पे कुछ प्लांट्स होंगे, उन प्लांट को छोटे-छोटे कीड़े खाएंगे और उन कीड़ों को कौन खाएगा, मेढक, फ्रॉग खाएगा, फ्रॉग, फ्रॉग को स्नैक्स खाएंगे। तो इस तरह से आगे क्या होगा, जो सांप है, सांप को कौन खाएगा, कुछ भी चील खा सकता है, अरे बात समझ में, वल्चर या फिर ईगल कुछ भी खा सकता है, और उसके आगे उसको कौन खाएगा, और उसको कोई और दूसरा खाने वाला होगा। तो इस तरह से एक चेन का निर्माण हो जाता है और इस तरह के चेन को हम लोग बोलते हैं फूड चेन। और इस तरह के फूड चेन जब आपस में संयुक्त हो जाते हैं बहुत सारे फूड चेन, तो फूड वेब का निर्माण होता है। और सोचो, कल्पना करो कि इस चेन में से अगर कोई एक भी खत्म हो जाए, ना रहे, तो ये फूड चेन क्या होगा, समाप्त हो जाएगा, डिस्ट्रॉय हो जाएगा ना। तो इसीलिए कहा जाता है कि जब भी डिफॉरेस्टेशन होगा तो उससे क्या होगा, कोई ना कोई एनिमल या प्लांट मरेगा और उससे क्या होगा, हमारे नेचर में इम्बैलेंस आ जाएगा, उसका बैलेंस क्या होगा, बिगड़ जाएगा ना। हाँ, तो देखो प्रोफेसर अहमद ने क्या समझाया कि क्या होगा, डिफॉरेस्टेशन अगर कंटिन्यू रहेगा तो रेनफॉल क्या होगा, कम होगा, और जो फर्टिलिटी ऑफ सॉइल है वो भी धीरे धीरे क्या हो जाएगी, कम हो जाएगी ना, डिक्रीज होने लगेगी। यहाँ तक बच्चे समझ में आ रहा है आपको? आगे चलिए देखिए क्या लिखा हुआ है। Moreover there will be increased chances of natural calamities such as floods and droughts. अब देखो क्या होगा, जब पेड़ कट जाएँगे तो पेड़ के रहने पे क्या होता है, कैपिलरी एक्शन के चलते जो नीचे है वाटर हार्वेस्टिंग होता है और वाटर चला जाता है ग्राउंड में नीचे ना, जिसके चलते ग्राउंड लेवल बन जाता है। अब जब ये पेड़ रहेंगे ही नहीं तो ये जो पानी है, बरसात के पानी, ये क्या होंगे, बहुत तेजी से बहेंगे, और बहुत तेजी से बहने के चलते क्या होगा, फ्लड्स आएगा, मतलब बाढ़ आ जाएगा, ठीक है। और जब पेड़ नहीं रहेंगे तो वाटर साइकिल कंटिन्यू नहीं हो पाएगा, मतलब लीफ से वाटर इवेपोरेट नहीं होंगे, स्काई में जाएँगे नहीं, स्काई में फिर उनका कंडेंसेशन होगा नहीं, फिर वो स्काई से नीचे गिरेंगे नहीं रेनफॉल के रूप में, तो इस तरह से वाटर साइकिल भी कंटिन्यू नहीं हो पाएगा और क्या होगा, ड्राउट हो जाएगा। ड्राउट मतलब सूखा पड़ जाएगा। आप लोगों को समझ में आ रहा होगा। चलिए अब आगे हम लोग समझते हैं। Recall that plants need carbon dioxide for photosynthesis. आप लोग याद कीजिए कि प्लांट्स को फोटोसिंथेसिस करने के लिए किसकी आवश्यकता होती है? फोटोसिंथेसिस करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है। आप लोग क्लास सेवन में इसको पढ़े होंगे कि किसी भी प्लांट को फोटोसिंथेसिस करने के लिए कार्बन डाइऑक्साइड की आवश्यकता होती है। Fewer trees would mean that less carbon dioxide will be used up, resulting in its increased amount in the atmosphere. अब देखो फोटोसिंथेसिस में जब कार्बन यूज नहीं होगा, कार्बन की मात्रा तो पहले से ही बढ़ गई है पॉल्यूशन के चलते, और फोटोसिंथेसिस में अगर उसका यूज नहीं होगा तो क्या होगा, हमारे एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बहुत अधिक बढ़ जाएगी, और इसका क्या परिणाम, दुष्परिणाम निकलेगा, this will lead to global warming. और जो कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ेगी ना, इससे बेटा क्या होगा, ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगा। क्या हो जाएगा, ग्लोबल वार्मिंग। इसको हम लोग हिंदी में बोलते हैं विश्व उष्णन। क्या बोलते हैं, विश्व उष्णन। As carbon dioxide traps the heat rays reflected by the earth. चलो इस बात को थोड़ा सा हम अच्छे से समझने का कोशिश करते हैं कि आखिर ये क्या कहना चाह रहा है, ठीक है। जैसे देखो, जो हमारे पास प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स का मेन फंक्शन क्या है, फोटोसिंथेसिस करते हैं, और फोटोसिंथेसिस के दौरान वे क्या, क्या करते हैं, ऑक्सीजन को रिलीज करते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड को भीतर लेते हैं। किसके समय, फोटोसिंथेसिस के समय प्लांट क्या करता है, ऑक्सीजन को रिलीज करता है, बाहर देता है, और कार्बन डाइऑक्साइड को एटमॉस्फेयर से भीतर कंज्यूम करता है। अब मान लो कि प्लांट है ही नहीं, अब हमारे पास क्या नहीं है, प्लांट तो है नहीं, तो इस कंडीशन में क्या होगा, एटमॉस्फेयर में कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने लगेगी। एटमॉस्फेयर में क्या होगी, कार्बन डाइऑक्साइड की मात्रा बढ़ने लगेगी। अब मान लो कि हमारे पास एक अर्थ है और अर्थ में क्या है, पूरा कार्बन डाइऑक्साइड भर गया। अब हमारे पास एक है सन, अब सन से क्या होगा, रेडिएशन आएगा कहाँ पे, अर्थ पे, अब सन से जो रेडिएशन हमारे ज़मीन पे आ रहा है, अब नाइट में क्या होगा, ये रेडिएट होकर के एटमॉस्फेयर में फिर से रिलीज होगा। तो जब नाइट में ये एटमॉस्फेयर में रिलीज होगा तो इसको कौन ट्रैप कर लेगा, कार्बन डाइऑक्साइड ट्रैप कर लेगा। और इसके चलते यहाँ पे क्या बढ़ने लगेगा, यहाँ पे गर्मी बढ़ने लगेगा ना, हीट क्या होने लगेगा, इंक्रीज होने लगेगा। तो इसके चलते क्या होगा, विश्व उष्णन हो जाएगा ना, ग्लोबल वार्मिंग हो जाएगा। मेरे प्यारे बच्चों, हमको लगता है कि आप लोग बहुत अच्छे से इस बात को समझ गए होंगे, ठीक है। The increase in temperature on the earth disturbs the water cycle and may reduce rainfall. Water cycle के बारे में हम आप लोगों से पहले ही चर्चा कर चुके हैं। तो जब टेम्परेचर हमारे धरती का बढ़ेगा तो क्या होगा, वाटर साइकिल जो है वो क्या हो जाएगा, इम्बैलेंस हो जाएगा, उसमें वो पूरी तरह से डिस्टर्ब हो जाएगा और हमारे धरती पर रेनफॉल होना कम हो जाएगा और ड्राउट की संभावना बढ़ जाएगी ना। आप लोग बात समझ रहे हैं, ठीक है। आगे हम लोग चलते हैं, आगे समझने का कोशिश करते हैं क्या दिया हुआ है। देखो कहता है कि deforestation is a major cause which leads to the change in soil properties, ठीक है। डिफॉरेस्टेशन एक मेजर कॉज है जिसके चलते जो सॉइल है, सॉइल की प्रॉपर्टी क्या होती है, चेंज हो जाती है। सॉइल की प्रॉपर्टी क्या होती है, मतलब सॉइल का जो गुण है, जो धरती के मिट्टी का जो गुण है वो बदल जाता है जब पेड़ की कटाई हो जाती है। Physical properties of the soil get affected by plantation and vegetation. जो फिजिकल प्रॉपर्टी भी जो है ना, किसका, मिट्टी का जो मृदा होता है, देखो क्या होता है, प्लांट जो है ना, तो प्लांट की कुछ जब क्या होता है, पत्ती हमेशा रेगुलरली गिरते रहता है कहीं पे, तो उसमें छोटे-छोटे माइक्रो ऑर्गेनिजम्स उत्पन्न हो जाते हैं, ठीक है। तो वो ऊपर में बहुत फर्टाइल लेयर का निर्माण करता है, ह्यूमस का निर्माण करता है, और इससे क्या होता है, बहुत चेंजिंग आ जाती है उसकी फर्टिलिटी में। इसी की बात चल रही है ना, अब आप लोग बात को समझ रहे होंगे, ठीक है। Of the soil get affected by plantation and vegetation, हम लोग यहाँ तक पढ़ चुके हैं। Recall from class 7 how trees prevent soil erosion. अब देखो class 7 में आप लोग एक टॉपिक पढ़े होंगे जिसको हम लोग बोलते हैं सॉइल इरोजन, ठीक है। सॉइल इरोजन देखो क्या होता है, जब बरसात के दिनों में या फिर कहीं से बहुत तेजी से पानी गुजरता है तो आप लोग देखे होंगे कि जो ज़मीन का टॉप लेयर है, जो ऊपर की मिट्टी है, ह्यूमस है, उसको वो अपने साथ बहाते हुए ले जाती है या फिर मिट्टी का कटाव हो जाता है उसके साथ। तो ऐसे कंडीशन को जब मिट्टी का ऊपरी परत पानी के साथ बह जाए तो उसको हम लोग बोलते हैं soil erosion. Fewer trees result in more soil erosion, ठीक है। क्या कहता है, fewer trees result in more soil erosion ना। Removal of the top layer of the soil exposes the lower. अब क्या होगा, ऊपर का जो लेयर है सॉइल का, जब वो पानी के साथ क्या होगा, बह जाएगा, तो नीचे का जो सॉइल है वो हमको दिखना शुरू हो जाएगा, ठीक है।
अब देखो top layer of the soil exposes the lower hard and rocky layers ना, तो इससे जो नीचे का जमीन के नीचे जो पत्थर वाला कड़ा वाला भाग है वो अब ऊपर आ जाएगा। This soil has less humus and is less fertile. और इस तरह का जो सॉइल होगा जिसमें पत्थर दिखने लगेगा, तो ऊपर का तो जो ह्यूमस वाला जो लेयर है, जो फर्टाइल लेयर है, वो तो अब क्या हो गया, सॉइल इरोजन के साथ बह गया। तो नीचे वाला जो अनफर्टाइल लेयर है वो क्या होगा, उसमें हम लोग किसी चीज़ को, किसी अनाज को या कोई खेती बाड़ी नहीं कर सकते हैं। Gradually the fertile land gets converted into desert. तो इस तरह से जो क्या है, जो पहले फर्टाइल लैंड था जहाँ पे खेती बाड़ी होती थी या फिर पेड़ उगते थे, वो किस चीज़ में कन्वर्ट हो जाएगा, वो हो जाएगा कन्वर्ट डिजर्ट में। और इस तरह की जो घटना है इसको हम लोग कहते हैं डिजर्टिफिकेशन। क्या बोलते हैं, डिजर्टिफिकेशन। आ रही है बात समझ में? ठीक है, चलो अब हम लोग आगे चलते हैं, आगे समझने का कोशिश करते हैं क्या है। देखो आगे हमारे पास दिया गया है मेरे प्यारे बच्चों, deforestation also leads to a decrease in the water holding capacity of the soil. देखो पहले ही मैं बताया हूं ना कि जो सॉइल होता है ना, सॉइल में छोटे छोटे कैपिलरीज बने रहते हैं, छोटे पतले पतले क्या होते हैं, कैपिलरीज होते हैं, पाइप की तरह की संरचना होती है, ठीक है। और उसमें क्या होते हैं, वाटर, पानी भरे रहते हैं, ठीक है। तो जो कोई भी लैंड होता है, कोई ज़मीन होता है, तो उसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अपनी होती है। अब क्या होगा कि डिफॉरेस्टेशन के कारण उसकी जो वाटर होल्डिंग कैपेसिटी है वो भी क्या हो जाती है, घट जाती है, ठीक है। वाटर होल्डिंग कैपेसिटी क्या होगा, घट जाती है ना, डिक्रीज हो जाती है, ठीक है। क्लियर है यहां तक? The movement of water from the soil surface into the ground infiltration rate is reduced. पहले ही इसको बता चुके हैं कि क्या है, वाटर हार्वेस्टिंग जो होगा, मतलब वाटर जो सॉइल पे जो रेन वाटर आया है वो नीचे जमीन के नीचे जो पोर्स बने हुए हैं, छोटे-छोटे कैपिलरीज बने हुए हैं, और ऊपर में अगर पानी बरसा है यहाँ से तो एक कैपिलरीज के भीतर क्या होंगे, पानी चले जाएंगे, नीचे चले जाएंगे वाटर, ठीक है। तो ये जो वाटर का इन्वेशन है, जो अंदर जाने इन्फिल्ट्रेशन रेट है, ये क्या हो जाएगा, रिड्यूस हो जाएगा ना। सो देयर आर फ्लड्स, तो इसके चलते बाढ़ आएंगे। ये सारी बातें हम आपको पहले ही समझा चुके हैं। The other properties of the soil like nutrient content, texture. अब देखो सॉइल का जो है न्यूट्रिएंट भी कम हो जाएगा, साथ में क्या है उसके भीतर कंटेंट भी कम हो जाएंगे, उसका टेक्सचर जो है वो भी चेंज हो जाएगा। Also change because of deforestation. ये सब भी किसके कारण हो रहा है, this all things are happening due to deforestation. हमको समझ में आ रहा है, मेरे बच्चे समझ रहे होंगे, समझ में आ रहा है ना प्यारे बच्चों? अगर कुछ भी ना समझ में आए वीडियो को थोड़ा पॉज कर लेना, पीछे चले जाना और फिर से सुनना, ठीक है, आप लोगों को समझ में आने लगेगा। या फिर कोई टॉपिक ना समझ में आए तो आप कमेंट करके मेरे से पूछ सकते हैं। लाइक और शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे और वीडियो में बिल्कुल लास्ट तक बने रहेंगे ताकि सारी बातें आपको अच्छे से समझ में आ सके। अभी बहुत सारा चीज़ है, बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट है, उसके बारे में अभी देखेंगे मेरे प्यारे बच्चों ना।
कंटिन्यू रहिए। We have studied in class 7, हम लोगों ने class 7 में अध्ययन किया है that we get many products from forests. ठीक है, class 7 में आप लोग पढ़े हैं ना कि फॉरेस्ट, फॉरेस्ट से हम लोग विभिन्न प्रकार के प्रोडक्ट्स क्या करते हैं, पाते हैं। ठीक है, या फॉरेस्ट से हम लोगों को विभिन्न प्रकार के प्रोडक्ट्स मिलते हैं। चलो उनमें से कुछ का लिस्ट बनाते हैं हम लोग। तो क्या है, list these products, will we face shortage of these products if we continue cutting trees. चलो देखो, कुछ लिस्ट्स में से मैं पहले ही नाम गिनवा चुका हूं कि इससे क्या होता है, हम लोगों को फॉरेस्ट से मेडिसिन मिलता है, हम लोगों को फॉरेस्ट से टिम्बर मिलता है, हम लोगों को फॉरेस्ट से क्या मिलता है, गम्स मिलते हैं और रेजिन्स मिलते हैं, और भी फॉरेस्ट से हम लोगों को बहुत सारा प्रोडक्ट मिलता है। आगे देखो, इसका तुम लोग क्या कर सकते हो, एक लिस्ट प्रिपेयर कर सकते हो। आगे हम लोग देखते हैं आगे क्या है। देखो, now we have activity 7.2। अब देखो हम लोगों के पास एक्टिविटी 7.2 है, animal life is also affected by deforestation, how list the points and discuss them in your class. देखो जो animals का जो लाइफ है ना, डिफॉरेस्टेशन से वो भी प्रभावित होता है, क्योंकि डिफॉरेस्टेशन के दौरान क्या होता है, जंगल खत्म होगा और जो क्या है, जो animals हैं वो भी जंगल में ही रहते हैं। तो सिंपल सा बात है कि अगर जंगल रहेगा नहीं तो वे कौन, जानवर भी वहां पे नहीं बचेंगे। यही बात ये कहना चाह रहा है ना। आओ अब हम लोग देखते हैं आगे जो हेडिंग है, कहता है नेक्स्ट हेडिंग हमारा 7.3 है, conservation of forest and wild life. इसमें हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे, फॉरेस्ट के कंजर्वेशन के और वाइल्ड लाइफ के बारे में पढ़ेंगे। Having become aware of the effect of deforestation, Paheli and Boojho are worried. ठीक है, देखो पहेली और बूझो जब इस बात को समझी कि डिफॉरेस्टेशन से उसको क्या-क्या हानि हो सकता है या उसका क्या कॉन्सिक्वेंस हो सकता है, अब उसके बाद उन लोग चिंतित हो गए ना, दोनों बच्चे क्या हो गए, चिंता में आ गए। They go to professor Ahmed and ask him how forests and wild life can be saved. अब बच्चे यह सोचने लगे, मेरे प्यारे बच्चे आप लोग भी सोच रहे होंगे जब आप ये स्टोरी सुने होंगे कि डिफॉरेस्टेशन का क्या कॉन्सिक्वेंस हो सकता है, तो आपके मन में भी यह विचार आया होगा मेरे प्यारे बच्चों कि आखिर हम लोग जंगल को कैसे सुरक्षित कर सकते हैं ताकि हम लोगों का भविष्य सुरक्षित हो सके। तो इस पे ही चर्चा आगे की जाएगी कि प्रोफेसर अहमद के पास बच्चे गए और प्रोफेसर अहमद से उन्होंने क्या पूछा, उन्होंने पूछा कि इस जंगल को कैसे बचाया जा सकता है ना। तो अब हम लोग क्या करेंगे बेटा, अब हम लोग इसी के बारे में चर्चा करेंगे। ठीक है, Before discussing on these topics we shall discuss about the point which is given here in this figure. ठीक है, इन सारे चीज़ों पे चर्चा करने से पहले हम लोग क्या करेंगे, इस फिगर में जो इंपॉर्टेंट चीज़ दिया हुआ है उसके बारे में देख लेंगे। Biosphere is that part of the earth, biosphere धरती का वह भाग होता है in which living organisms exist और विच सपोर्ट लाइफ। ठीक है, देखो बायोस्फीयर धरती का वह भाग होता है जहां पे कोई भी लिविंग ऑर्गेनिज्म रह सकता है, जीवित रह सकता है ना, और वहां पे क्या कर सकता है, अपना जीवन यापन कर सकता है। अब हमारे पास एक दूसरा टर्म है, now we have another word and another term. देखो पहला जो था हमारे पास था बायोस्फीयर, बायोस्फीयर आप लोग अच्छे से समझ गए होंगे। Now we have biological diversity, we have second word that is biological diversity और बायोडाइवर्सिटी ना, refers to the variety of organisms existing on the earth. देखो हमारे धरती पे विभिन्न प्रकार के पेड़ पौधे और जंतु रहते हैं। बायोडाइवर्सिटी में हम लोग इसी के बारे में क्या करते हैं, अध्ययन करते हैं। Their inter relationship and their relationship with the environment. जो पेड़ पौधे और जानवर हैं वो क्या है, उनके आपस में रिलेशनशिप और साथ ही साथ उनका इन्वायरमेंट के साथ जो रिलेशनशिप है, इन सारे चीज़ों को, मिले जुले चीज़ों को हम लोग क्या बोलते हैं, बायोडाइवर्सिटी बोलते हैं या बायोलॉजिकल डाइवर्सिटी बोलते हैं। क्लियर है? आओ हम लोग आगे अब समझने का कोशिश करते हैं क्या दिया हुआ है। Professor Ahmad organises a visit to a biosphere reserve for Paheli, Boojho and their classmates. अब देखो जो प्रोफेसर अहमद है ना, वो एक यात्रा, जो एक म-, क्या करते हैं, यात्रा की तैयारी करते हैं, उसके लिए व्यवस्था करते हैं। कहाँ पे, बच्चों के अनुरोध पे, और वे घूमने जाते हैं कहाँ पे, एक बायोस्फीयर रिजर्व में ना, बायोस्फीयर रिजर्व में। He selects a place named Pachmarhi biosphere reserve, और उसके लिए वे क्या चुनते हैं, कौन सा जगह चुनते हैं, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व चुनते हैं। ये जो पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है ये एमपी में है, मध्य प्रदेश में सिचुएटेड है, सेंट्रल इंडिया में सिचुएटेड है। He knows that the plants and animals found here are similar to those of the upper Himalayan peak and to those belonging to the lower Western Ghats. ठीक है, अब देखो जो यहाँ पर इनके प्रोफेसर अहमद हैं, उनको पता है पहले से कि जो ये पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व है इसके जो फ्लोरा और फाउना है, मतलब कहने का अर्थ यह है कि वहाँ पे जो प्लांट पाए जाते हैं और वहाँ पे जो एनिमल पाए जाते हैं वो अपर हिमालयन रेंज के प्लांट से मैच करते हैं, कुछ क्या रखते हैं, समीपता रखते हैं, और साथ ही साथ वेस्टर्न घाट में जो प्लांट पाए जाते हैं उससे भी नज़दीकी रखते हैं। He knows that the plants and animals found here are similar to those of the upper Himalayan peak and to those belonging to the lower Western Ghats. तो यहाँ तक हम लोग बच्चे पढ़ चुके हैं। Professor Ahmad believes that the biodiversity found here is unique. और प्रोफेसर अहमद को लगता है कि इन बच्चों को वैसे जगह पे ले जाना चाहिए जहाँ पे बायोडाइवर्सिटी क्या हो, बहुत यूनिक हो ना, एक नए प्रकार का हो। तो इसीलिए प्रोफेसर अहमद पंचमढ़ी का क्या करते हैं, सिलेक्शन करते हैं। ठीक है, यहां तक हम लोगों का हो गया, यहां तक हम लोग कंप्लीट कर लिए। He requests Madhav ji a forest employee. अब देखो एक फॉरेस्ट में एक एम्प्लॉय रहते हैं जिनका नाम रहता है माधव जी, ठीक है, उनको ये रिक्वेस्ट करते हैं to guide the children inside the biosphere reserve. अब क्या है, चूंकि बायोस्फीयर रिजर्व में वो घूमने के लिए बच्चे जा रहे हैं, साथ में प्रोफेसर अहमद भी हैं, तो जब भी हम लोग कोई बायोस्फीयर रिजर्व में या नेशनल पार्क में या जू में घूमने जाते हैं तो हमको किसी न किसी के गाइडेंस की आवश्यकता होती है, ताकि वह व्यक्ति वहाँ के बारे में हम लोगों को अच्छे से बता सके और वहाँ पे जो भी फ्लोरा और फाउना पाए जाते हैं, साथ ही साथ वहाँ पे जो भी नेशनल हेरिटेज की जो भी वस्तुएं हैं या जो स्थान हैं उनके बारे में कोई हमको समझा सके। तो वे क्या करते हैं, वे वहाँ पे एक फॉरेस्ट एम्प्लॉय को ले लेते हैं जिनका नाम क्या रहता है, जिनका नाम रहता है माधव जी। क्या नाम रहता है, Madhav ji. To guide the children inside the biosphere reserve. यहां तक हो गया। He explains that preserving areas of such biological importance make them a part of our national heritage. वे बताते हैं कि इस तरह से जो, जो प्रिजर्विंग एरियाज है, ठीक है, क्या बोलते हैं, explains that preserving areas of such biological importance, जो बायोलॉजिकल इंपॉर्टेंस के जो इस तरह के एरिया हैं इनको प्रिजर्व करना मतलब बचाना क्या है, हमारे जो नेशनल हेरिटेज हैं उसका एक पार्ट है, क्या है, उसका एक भाग है ना, हमारे राष्ट्रीय धरोहर के क्या है, ये एक भाग है बेटा। ठीक है, चलो अब हम लोग आगे समझने का कोशिश करते हैं कि इसमें क्या दिया गया है। Madhav ji explains to the children that apart from our personal effort and efforts of the society, government, कहते हैं कि देखो नेशनल हेरिटेज या जो भी हमारा फॉरेस्ट है या वाइल्ड लाइफ है उनको बचाने के लिए हम लोग तो खुद से मेहनत कर ही रहे हैं, साथ ही साथ जो सोसाइटी है, जो समाज है वो भी मेहनत कर रही है, और उसके साथ ही साथ बहुत सारे नेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं, गवर्नमेंट ऑर्गेनाइजेशंस हैं, वो भी इसमें मदद कर रहे हैं। Before continuing this topic, Let us discuss about the topic which is given here in this picture. To protect our flora and fauna and their habitats. देखो जो हमारे फ्लोरा और फाउना हैं एंड देयर हैबिटेट्स, और वे जहाँ पे रहते हैं, कहाँ पे, प्रोटेक्टेड एरियाज में, called the wild life sanctuaries. उसको क्या बोला जाता है? वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज बोला जाता है ना। क्या बोलता है? To to protect our flora and fauna and their habitats, protected areas called the wild life sanctuaries. मतलब जहाँ पे भी पेड़ पौधे रहते हैं या फिर कौन रहते हैं, animals रहते हैं, वैसे जगह को जहाँ पे वे रहते हैं उस, उस तमाम प्रोटेक्टेड एरिया को, मतलब संरक्षित क्षेत्र को हम लोग किस नाम से जानते हैं? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी के नाम से जानते हैं। आगे हमारे पास है national parks and biosphere reserves have been earmarked, और इसमें हम लोग किसको, बायोस्फीयर रिजर्व और नेशनल पार्क को भी चिन्हित कर सकते हैं। Plantation, cultivation, grazing, felling trees, hunting and poaching are prohibited here. देखो किन किन बातों की चर्चा की जा रही है। सबसे पहला नंबर प्लांटेशन, वहां पे किसी तरह का आप पेड़ पौधा खेतीबाड़ी नहीं कर सकते, ना पेड़ पौधा लगा सकते हैं ना ही खेतीबाड़ी कर सकते हैं। कल्टीवेशन मतलब खेतीबाड़ी नहीं कर सकते हैं, आगे कल्टीवेशन का अर्थ है। दूसरा क्या है, ग्रेजिंग, मतलब वहां पे आप अपने बकरी को, गाय को ले जाकर या किसी भी जानवर को ले जाकर के वहां पे नहीं चरा सकते हैं। फेलिंग ट्रीज, और वहां पे आप पेड़ों को नहीं काट सकते हैं। हंटिंग, वहां पे आप शिकार नहीं कर सकते हैं। एंड पोचिंग आर प्रोहिबिटेड, और वहां पे इलीगल रूप से आप किसी जानवर को मार करके उसके खाल, चमड़ी, हॉर्न्स वगैरह कलेक्ट नहीं कर सकते हैं। आगे देखो नेक्स्ट हमारे पास है वाइल्ड लाइफ सेंचुरी। क्या है हमारे पास? वाइल्ड लाइफ सेंचुरी है ना। Areas where animals are protected from any disturbance to them and their habitat. यह वह जगह होता है जहां पे जो है, यह वह जगह या एरिया होता है जहां पे animals को protect किया जाता है और उनको किसी भी डिस्टरबेंस से, ह्यूमन डिस्टरबेंस से अलग रखा जाता है। ठीक है। दूसरा है national park, areas reserved for wild life. ये भी क्या होता है, वह स्थान होता है, जगह होता है जहां पे क्या होता है, रिजर्व किया जाता है एक एरिया को, किसके लिए, वाइल्ड लाइफ के लिए, where they can freely use the habitats and natural resources, जहां पे वह आराम से रह सके और उसका जो प्राकृतिक वातावरण है उसका वह स्वच्छंद लाभ उठा सके। बायोस्फीयर रिजर्व है हमारे पास, नाउ भी है बायोस्फीयर रिजर्व। देखो ये क्या होता है, बायोस्फीयर रिजर्व थोड़ा लंबा क्षेत्र होता है। क्या होता है, लंबा क्षेत्र होता है। हालांकि अभी इन सारी चीजों के बारे में हम लोग डिटेल से चर्चा करेंगे आगे ना। ये क्या होता है, large areas of protected land, जो संरक्षित भूमि है ना, उसका ये थोड़ा विशाल एरिया होता है, मतलब लार्ज एरिया होता है for conservation of wild life. और यहाँ पे भी हम लोग क्या करते हैं, जो जंगली जीवन है उसको हम लोग जंगल के जीवन को क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं। Plant and animal resources and traditional life of tribals living in the area. और प्लांट और एनिमल्स को तो हम लोग प्रोटेक्ट करते ही हैं, साथ ही साथ वहाँ पे रहने वाले जो ट्राइबल हैं, वहाँ पे रहने वाले जो ट्राइबल हैं, ट्राइबल को भी हम लोग क्या करते हैं, प्रोटेक्ट करते हैं, उनके कल्चर को प्रोटेक्ट करते हैं। आ रही है बात समझ में? चलो अब हम लोग आगे चलते हैं। जो हम लोग पहले पढ़ रहे थे अभी उसी बात को हम लोग क्या करेंगे, कंटिन्यू करेंगे ना। आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा होगा, तो अभी जो बातें हम लोग पढ़ रहे थे उसी को अब हम लोग कंटिन्यू करेंगे। Agencies also take care of the forest. जैसा कि हम लोग जो एक पिक्चर आया था उससे पहले पढ़ रहे थे कि हम लोग तो जंगल को बचाने का, वाइल्ड लाइफ को सेव करने का क्या कर रहे हैं, प्रयास तो कर ही रहे हैं, साथ ही साथ हमारा समाज भी प्रयास कर रहा है और सरकार की कुछ एजेंसीज हैं वो ये भी प्रयास कर रही हैं कि वाइल्ड लाइफ को और फॉरेस्ट को क्या किया जाए, कंजर्व किया जाए। The government lays down rules, methods and policies to protect and conserve them. सरकारें क्या करती हैं, विभिन्न प्रकार के नियम बनाती हैं। हाँ तो प्यारे बच्चों, आप लोग देख रहे होंगे कि गवर्नमेंट क्या करती है, इसके लिए विभिन्न प्रकार की पॉलिसीज बनाती है। चलो अब हम लोग आगे समझते हैं। Wild life sanctuaries, national parks, biosphere reserves etcetera are protected areas for conservation of plants and animals present in that area. तो आप लोग जैसा कि देख पा रहे होंगे, जो बायोस्फीयर रिजर्व है, साथ में नेशनल पार्क है, ये सारे चीज़ क्या हैं, ये एक खास जगह पे पाए जाने वाले प्लांट्स और एनिमल्स को क्या करते हैं, कंजर्वेस, कंजर्वेशन के लिए यूज में लाए जाते हैं ना। क्या है कि wild life sanctuaries, national park, एक एक करके लेते हैं। वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज पहला, दूसरा नेशनल पार्क, तीसरा बायोस्फीयर रिजर्व्स एक्सेट्रा। ये जो तीनों हैं, कौन कौन, वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी पहला, दूसरा नेशनल पार्क, तीसरा बायोस्फीयर रिजर्व्स, ये जो हैं आर प्रोटेक्टेड एरियाज। ये कैसे जगह होते हैं, प्रोटेक्टेड एरिया होते हैं ना, मतलब एक संरक्षित जगह होते हैं फॉर कंजर्वेशन। किसको बचाने के लिए, conservation of plants, plants को बचाने के लिए और एनिमल्स को बचाने के लिए, ठीक है, प्रेजेंट इन दैट एरिया। कहाँ पे, किसी पर्टिकुलर एरिया में ना। चलो आगे देखते हैं क्या कहता है। आगे कहता है now we have activity 7.3, find out the number of national parks, wild life sanctuaries and biosphere reserves in your district. आप जहां पे भी रहते हैं, जिस जिला में भी रहते हैं, वहां पे जो नेशनल पार्क है या वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी है उसका क्या करना है, आप लोगों को एक लिस्ट बनाने के लिए कहा जा रहा है, निर्देशित किया जा रहा है। आप लोग प्यारे बच्चे, आप लोग इसका लिस्ट बना सकते हैं। अगर आप लोगों को ना समझ में आया तो अपने टीचर से सहयोग ले सकते हैं।
स्टेट एंड कंट्री, और साथ ही साथ आपके स्टेट में कितने नेशनल पार्क हैं, सेंचुरीज हैं, उनका भी एक लिस्ट आप बना सकते हैं। इसके लिए आप नेट का सहारा ले सकते हैं, आप लोग गूगल में सर्च करके उसका एक लिस्ट तैयार कर सकते हैं। Record in table 7.1 so these areas in an outline map of your state and India. देखो जो आपके स्टेट का एक मैप होगा ना, आप चाहे जिस स्टेट से भी होंगे, in all over India, what you will do, you will make the list of these national parks, sanctuaries etcetera ना, और उसको क्या करेंगे आप, उसका एक लिस्ट तैयार करेंगे। चलो मेरे प्यारे बच्चों, अब हम लोग किस पे अगले टॉपिक पे चर्चा करते हैं जो है 7.4। क्या है यहाँ पे दिया हुआ है, बायोस्फीयर रिजर्व। किसके बारे में अब हम लोग चर्चा करेंगे? Now we are going to discuss about biosphere reserve. Children along with professor Ahmad and Madhavji enter the biosphere reserve area. अब क्या होता है, जो बच्चे हैं वो प्रोफेसर अहमद और जो माधव जी जो फॉरेस्ट डिपार्टमेंट के एम्प्लॉय हैं उनके साथ अब कहाँ इंटर करते हैं, फॉरेस्ट के भीतर चले जाते हैं, ठीक है, बहुत घने जंगल में चले जाते हैं। Madhav ji explains that biosphere reserves are the areas meant for conservation of biodiversity. अब माधव जी बताते हैं आगे बच्चों को एक्सप्लेन करके बताते हैं कि जो बायोस्फीयर रिजर्व्स होते हैं आर द एरियाज, वो ये किस प्रकार के जगह होते हैं, meant for conservation of biodiversity. उनका निर्माण किया जाता है बायोडाइवर्सिटी को कन-, कंजर्व करने के लिए, बचाने के लिए, ठीक है। As you are aware that biodiversity is the variety of plants, animals and microorganisms. जैसा कि हम लोग पहले भी चर्चा कर चुके हैं कि जो बायोडाइवर्सिटी होते हैं, as you are aware that biodiversity is variety of plants, इसमें क्या होता है, प्लांट्स के जो वेराइटीज हैं शामिल होते हैं, एनिमल्स शामिल होते हैं एंड माइक्रो ऑर्गेनिज्म शामिल होते हैं। Generally found in an area, एक खास जगह पे पाए जाने वाले plant, animals and micro organisms के मिलने से बायोडाइवर्सिटी का निर्माण होता है। The biosphere reserves help to maintain the biodiversity and culture of that area. ठीक है, क्या करता है ये जो बायोस्फीयर रिजर्व होता है ना, ये मेंटेन करने में किसी भी एरिया के बायोडाइवर्सिटी को मेंटेन करके रखता है, ठीक है, वहाँ पे प्लांट और एनिमल्स के संख्या को मेंटेन करके रखता है, साथ ही साथ वहाँ पे जो कल्चर है उस एरिया का, उस कल्चर को भी मेंटेन करके रखता है। अरे बात समझ में, वहाँ के सांस्कृतिक विरासत को भी वो बचा के रखता है ना। चलो अब हम लोग आगे समझने का कोशिश करते हैं, आगे इसमें क्या दिया है।
कहता है कि अ बायोस्फीयर रिजर्व में also contain other protected areas. चूंकि बायोस्फीयर रिजर्व बहुत बड़ा क्षेत्र होता है तो उसमें और भी छोटे-छोटे प्रोटेक्टेड एरियाज हो सकते हैं, ठीक है। अब बायोस्फीयर रिजर्व में also contain other protected areas in it. The Pachmarhi biosphere reserve, अभी हम लोग चर्चा किसकी कर रहे हैं, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व की कर रहे हैं ना, consists of one national park. अब देखो इसके भीतर ही क्या है, बायोस्फीयर रिजर्व इतना बड़ा क्षेत्र है कि इसके भीतर ही एक नेशनल पार्क भी है। उस नेशनल पार्क का नाम क्या है, नेम्ड सतपुड़ा। और वहां पे जो कौन सा रिजर्व का बात चल रहा है यहाँ पे, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व का, उसके भीतर क्या है बताओ, एक नेशनल पार्क है और उस नेशनल पार्क का नाम क्या है, सतपुड़ा। आप लोग एक कहानी पढ़े होंगे बचपन में, सतपुड़ा के घने जंगल नींद में डूबे हुए से, उसी सतपुड़ा की बात चल रही है। And two wild life sanctuaries, और इसमें देखो दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी भी है ना, जंगली जानवरों के लिए दो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी हैं, उनका नाम क्या है, नेम्ड बोरी एंड पचमढ़ी। और एक का नाम है उसमें से वाइल्ड लाइफ सेंचुरी में क्या, बोरी, और दूसरे का नाम क्या है, पचमढ़ी। आप लोगों को समझ में आ रहा है मेरे प्यारे बच्चों? मैं सोच समझ रहा हूं कि आप लोग समझ पा रहे होंगे, ठीक है। थोड़ा इसको छोटा कर लेते हैं ताकि आपको पता चल सके। चलो नाउ लुक एट स्क्रीन। ये यहाँ पे ये देखो एक हमारे पास क्या है, एक मैप है किसका, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व का, ठीक है। आप लोग देख पा रहे होंगे इसमें जो ईस्टर्न एरिया है यहाँ पे क्या दिया हुआ है, पचमढ़ी सेंचुरी के बारे में दिया हुआ है, टू पिपरिया और क्या है, पनार पानी गेट बताया हुआ है, साथ में इसमें पचमढ़ी पार्क के बारे में बताया हुआ है। और यहाँ पे क्या है, इसमें देखिए सेंट्रल जो एरिया है, जो बीच का भाग है, इसमें सतपुड़ा नेशनल पार्क है। कहाँ से कहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक आप लोग देख पा रहे होंगे, ये जो एरिया है this is Satpura national park. साथ ही साथ इसमें ये जो नीला वाला blue coloured area is representing what, ये क्या रिप्रेजेंट कर रहा है, तवा रिजर्वायर को रिप्रेजेंट कर रहा है। तवा रिजर्वायर जो है ये तवा नदी पे बना हुआ परियोजना है। आ रही बात समझ में, जल परियोजना है ना। नेक्स्ट इधर जो देख रहे हैं ग्रीन पार्ट में, यहाँ पे बोरी सेंचुरी है ना, यहाँ पे कौन सा सेंचुरी है, बोरी सेंचुरी है। तो इस तरह से ये जो मैप है आप लोगों को समझ में आ गया होगा। अब हम लोग थोड़ा सा आगे चलते हैं। Okay, now we have activity 7.4, list the factors disturbing the biodiversity of your area. आपको उन सारे फैक्टर्स का एक क्या करना है, लिस्ट बनाना है जो आपके क्षेत्र में पाए जाने वाले बायोडाइवर्सिटी को क्या करता है, डिस्टर्ब करता है। Some of these factors and human activities may disturb the biodiversity unknowingly. ठीक है, क्या कहते हैं, some of these factors and human activities may disturb the biodiversity unknowing, unknowingly. ठीक है, चलो एक बार फिर से समझने का कोशिश करते हैं। Some of these factors and human activities may disturb the biodiversity unknowingly. List these human activities. अब जो बायोडाइवर्सिटी को अफेक्ट करने वाले ह्यूमन एक्टिविटीज हैं उनका क्या करना है, एक लिस्ट बनाना है। How can this be checked, और उनको कैसे बचाया जा सकता है ना। Discuss in your class and write a brief report in your notebook. आप अपने क्लासमेट के साथ इसके बारे में और अपने टीचर के साथ चर्चा करेंगे और इस पे क्या करेंगे, you will make a brief note ना, एक छोटा सा इस पे लघु नोट बनाएँगे। कहता है flora and fauna. Now we have next heading that is flora and fauna. Now we are going to discuss about these two topics. As the children walk around the biosphere reserve, they appreciate the, अब क्या होता है, जो बच्चे हैं बायोस्फीयर रिजर्व में घूम रहे हैं, भ्रमण कर रहे हैं, और वे क्या, किसका तारीफ कर रहे हैं, अप्रिसिएट द, हाँ तो बच्चे क्या है, जो छोटे बच्चे हैं बायोस्फीयर रिजर्व में क्या है, घूम रहे हैं और वे अप्रिसिएट कर रहे हैं, तारीफ कर रहे हैं किस चीज का, green wealth of the forest, जो जंगल की हरियाली है उसका तारीफ कर रहे हैं। They are very happy to see tall teak trees and animals inside the forest. वे लंबे लंबे टीक के पेड़ों को देख करके छोटे बच्चे क्या हैं, बहुत प्रसन्न हैं ना, बहुत खुश हैं। Suddenly Paheli finds a rabbit and wants to catch it. और देखो तभी क्या होता है, जो पहेली है एक क्या देखती है, रैबिट, खरगोश देखती है और क्या करती है, उसको पकड़ने का कोशिश करती है कि मैं इसको पकड़ लूँगी, और उसके पीछे पीछे दौड़ने लगती है। She starts running after it. Professor Ahmad stops her, और लेकिन प्रोफेसर अहमद तभी उसको रोक देते हैं, पहेली को बोलते हैं, He explains that animals are comfortable and happy in their own habitat. क्या प्रोफेसर अहमद बताने का कोशिश कर रहे हैं कि देखो जितने भी जीव जंतु हैं ना, वे अपने प्राकृतिक आवास में खुश रहते हैं। जैसे हम लोग अपने घर में खुश रहते हैं, ठीक इसी तरह से जितने भी जीव जंतु हैं वे अपने प्राकृतिक आवास में खुश रहते हैं। इसलिए उनके प्राकृतिक आवास में जो जीव जंतु हैं उनको हमको कभी भी छेड़ना या हानि पहुंचाना नहीं चाहिए। यहां तक हम लोगों का हो गया। We should not disturb them, हम लोगों को उन्हें परेशान नहीं करना चाहिए। Madhav ji explains that some animals and plants typically belong to a particular area. अब देखो माधव जी आगे बताते हैं कि कुछ एनिमल और प्लांट जो हैं वे एक खास जगह पे ही पाए जाते हैं, ठीक है, typically belong to a particular area. यहां तक हो गया आपका। आगे कहता है कि the plants and animals found in a particular area. देखो वैसे प्लांट और एनिमल जो एक खास जगह पे ही पाए जाते हैं, या वैसे प्लांट जो एक खास जगह पे ही उगते हैं, या एक खास प्रकार के एनिमल जो एक खास जगह पे ही रहते हैं, उनको हम लोग क्या कहते हैं? The plants and animals found in a particular area are termed flora. तो एक प्लांट को क्या बोलेंगे? फ्लोरा बोलेंगे। वहां के प्लांट को क्या बोलेंगे? फ्लोरा बोलेंगे। और एनिमल्स को हम लोग क्या बोलते हैं? फाउना बोलते हैं। क्या बोलते हैं? फाउना बोलते हैं ना। इसको हमेशा याद रख, में रखना है। फ्लोरा मीन्स प्लांट, ठीक है, ये किसको रिप्रेजेंट करेगा? प्लांट को। And fauna represents the animals, ये किसको करता है? एनिमल्स को रिप्रेजेंट करता है ना। क्लियर है? रिस्पेक्टिवली ऑफ दैट एरिया। यहां तक बात समझ में आ रही है? चलो हम लोग आगे समझने का कोशिश करते हैं। चलो आप लोगों को दिख पा रहा है, यहाँ पे देखेंगे कि हमारे पास कुछ फोटोग्राफ्स हैं। देखो, साल, teak, mango, jamun, silver fern and Arjun. किसकी किसकी बात चल रही है? साल के पेड़ की बात चल रही है, टीक के पेड़ की बात चल रही है, मैंगो की बात चल रही है, जामुन की बात चल रही है, सिल्वर फर्न एंड अर्जुन। ये सब किसको रिप्रेजेंट करते हैं? क्योंकि ये सब प्लांट हैं। These all are plants, so they are flora. ये क्या है? फ्लोरा है। और आगे देखो क्या कहता है, चिंकारा, ब्लू वुल, ठीक है, barking deer, chital, leopard, wild dog, wolf etcetera. ये सब क्या हैं? ये सब जानवर हैं। ये सब क्या हैं? जानवर हैं। आर एग्जाम्पल्स ऑफ फाउना। इसलिए हम लोग इनको क्या कहते हैं? ये सब फाउना के एग्जाम्पल है ना, of the Pachmarhi biosphere reserve. और ये जो फ्लोरा और फाउना है ये किसका लिस्ट दिया हुआ है? These are the list of Pachmarhi biosphere reserve. ठीक है, आप लोग समझ गए होंगे अच्छे से। तो यहाँ पे जो फोटोग्राफ है इसको भी थोड़ा सा समझने का कोशिश करते हैं कि इस फोटोग्राफ में किसका किसका फोटो दिया गया होगा। आप लोग समझ पा रहे हैं यहाँ तक? देखो जो यहाँ पे पहला पिक्चर दिया गया है ना, ये वाइल्ड डॉग का है। ये पहला जो पिक्चर दिख रहा है आपको, ये किसका है? वाइल्ड डॉग का है। ये किसका है भाई? ये है चीतल का। किसका? चीतल ना। और ये किसका है? वोल्फ का, वोल्फ का ना, भेड़िया का। और यहाँ पे देखो दिख रहा होगा ये लियोपार्ड है। क्या है? लियोपार्ड है, ठीक है। और ये फर्न का फोटोग्राफ है। और यहाँ पे दिख रहा होगा जामुन ट्री। कौन सा ट्री है? जामुन ट्री ना, ब्लैकबेरी। अरे बात सबको समझ में। चलो आगे हम लोग चलते हैं और समझने का कोशिश करते हैं। Okay students, now we have activity 7.5. Here what is given? Let's see. Try to identify the flora and fauna of your area and list them. कहता है कि आपके एरिया में जो फ्लोरा और फाउना पाए जाते हैं उनको आप क्या कीजिए, उन, उनको पहचानने का कोशिश कीजिए, उनके बारे में पता कीजिए और उनका एक लिस्ट बनाइए। अब हम लोग पढ़ेंगे हमारा नेक्स्ट हेडिंग जो है endemic species. What is our next heading? That is endemic species. Soon the group quietly enters the deep forest. ये जो बच्चों का जो समूह था जो भ्रमण करने के लिए गया था, अब वे क्या होते हैं, धीरे-धीरे जंगल में और भीतर चले जाते हैं, इन द डीप फॉरेस्ट, ठीक है।
अब इसमें क्या होता है कि children are surprised to see a very big squirrel. अब क्या होता है, बच्चे जो है एक बहुत बड़े गिलहरी को देख करके आश्चर्यचकित हो जाते हैं। This squirrel has a big fluffy tail. अब देखो ये जो स्क्वायरल है, ये जो गिलहरी है, इसका जो पूंछ है ना, ये रोएदार बहुत बड़ा झबरीला ये जो है इसका पूंछ है ना, फ्लफी फ्लफी टेल है इसके पास, ठीक है। They are very curious to know about it. अब क्या है, ये जो बच्चे हैं इस तरह की गिलहरी तो पहली बार देखे थे इतना बड़ा सा, तो अब इसको देख करके वे बहुत उत्सुक हैं बच्चे ना इसके बारे में जानने के लिए। Madhav ji tells them that this is known as the giant squirrel and is endemic to this area. Madhav ji बच्चों को बताते हैं कि ये जो स्क्वायरल, स्क्वायरल है ये क्या है, जाइंट स्क्वायरल है और ये यहाँ के लिए इंडेमिक है, मतलब यहीं का खास यहीं पे ये पाया जाता है और कहीं पे नहीं पाया जाता है। अब आगे चलो हम लोग समझने का कोशिश करते हैं what is the meaning of endemic species. अभी एक वर्ड हमारे पास आया था endemic, what is the meaning of endemic species, इसको समझेंगे मेरे बच्चे, बहुत ध्यान से समझने का कोशिश कर दी, करिएगा। Endemic species are those species of plants and animals which are found exclusively in a particular area. ये वैसे प्लांट और एनिमल के स्पीसीज होते हैं जो एक खास जगह पे ही पाए जाते हैं और उनकी दूसरे जगह पाने की संभावना बिल्कुल नहीं होती है। क्लियर है? स्थानीय, स्थानीय समझते हैं ना, कहीं खास जगह पे पाया जाने वाला प्लांट या animal. They are not naturally found anywhere else, ये दूसरे जगह पे नहीं पाए जाते हैं। अरे बात समझ में? A very particular type of the animal or the plant may be endemic to a zone, a state or a country. एक खास तरह का प्लांट या एनिमल एक खास जोन के लिए, एक खास जगह के लिए, एक खास स्टेट के लिए या फिर एक खास कंट्री के लिए, मतलब देश के लिए इंडेमिक हो सकता है ना। अरे ये बात समझ में। चलो अब हम लोग देखते हैं आगे क्या कहना चाहता है। कहता है कि Madhav ji shows sal and wild mango. देखो माधव जी अब दो चीज दिखाते हैं, एक तो पहला साल का पेड़ दिखाते हैं और दूसरा दिखाते हैं वाइल्ड मैंगो, मतलब जंगली आम, ठीक है। अब यहाँ पे फिगर है हमारे पास 7.3 A as two examples of this, ठीक है। हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों अब आपको दिख रहा होगा स्क्रीन पे, I have heard that some of the endemic species may vanish, is it true. अब ये बच्ची पूछ रही है यहाँ पे पहली कि मैंने सुना है कि कुछ इंडेमिक स्पीसीज ऐसे हैं जो धीरे-धीरे क्या होते जा रहे हैं, खत्म होते जा रहे हैं, वैनिश होते जा रहे हैं अर्थ से ना। इज इट ट्रू, क्या ये सत्य है? हाँ ऐसा है, यस इट इज ट्रू ना। Endemic flora of Pachmarhi biosphere reserve. अब क्या है, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व के जो इंडेमिक फ्लोरा हैं, किसका बात चल रहा है, फ्लोरा का बात चल रहा है। आगे देखो, Bison, Indian giant squirrel and flying squirrel are endemic fauna of this area. देखो जो पंचमढ़ी है ना, पंचमढ़ी में तो सबसे पहले हम लोग फ्लोरा का बात कर लिए, अब हम लोग किसका बात कर रहे हैं, फाउना का बात कर रहे हैं, मतलब वहां पे पाए जाने वाले जो इंडेमिक जानवर है उसके बारे में बात कर रहे हैं। कौन कौन है, पहला है वाइसन, दूसरा है इंडियन जाइंट स्क्वायरल, तीसरा है flying squirrel are endemic fauna ना ऑफ पंचमढ़ी एरिया, ठीक है। Professor Ahmad explains that the destruction of their habitat, अब आगे प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि डिस्ट्रक्शन ऑफ देयर हैबिटेट, अगर उनका जो प्राकृतिक निवास स्थान है अगर उसको हम लोग हानि पहुंचाते हैं किसी तरह से, इंक्रीजिंग पॉपुलेशन, क्या increasing population and introduction of the new species may affect the natural habitat of endemic species and endanger their existence. अब क्या होगा, जो प्रोफेसर अहमद बताना चाहते हैं कि जहां पे जिस नेचुरल हैबिटेट में कोई भी प्लांट या एनिमल सर्वाइव करता है, अगर उसको हम लोग किसी तरह से क्या करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं, और साथ ही साथ मनुष्य का जो पॉपुलेशन इसी तरह से तीव्र गति से यदि बढ़ता रहता है, और क्या होता है अगर किसी पर्टिकुलर जगह पे कोई नए प्रकार के जीव या फिर प्लांट को लगाया जाता है या फिर जीव को वहां पे लाया जाता है, जैसे इसको एक एग्जाम्पल से समझते हैं, ठीक है। मान लो कि तुम एमपी में रहते हो और एमपी में जहां पे रहते हो वहां खास प्रकार के साल की खेती होती है, साल मतलब साल प्लांट लगाया जाता है वहां अगल बगल में, ठीक है, या फिर टीक का प्लांट लगाया जाता है, और उसके जगह पे हम वहां पे बबूल या कीकर को ले आए, ठीक है, जो राजस्थान में ज़्यादा पाया जाता है, तो ये क्या होगा, wild die wild type plant का इंट्रोडक्शन वहां पे हो जाएगा। आ रही है बात समझ में? तो जब इस तरह की व्यवस्था होगी, इस तरह की घटना घटेगी, तो इससे क्या होगा, जो नेचुरल हैबिटेट है किसका, इंडेमिक स्पीसीज का, वो क्या होगा, खत्म हो जाएगा, और इस तरह से जो इंडेमिक स्पीसीज हैं वे इंडेंजर हो जाएंगे, मतलब उनका जो एग्जिस्टेंस है, उनका जो अस्तित्व है वह खतरे में पड़ जाएगा। आप लोगों को समझ में आ रहा है मेरे प्यारे बच्चों? चलिए आगे अब हम लोग चलते हैं ना, आगे समझने का कोशिश करते हैं। Now now look at screen, we have a photograph of giant squirrel, ठीक है। देखो इसमें तुम लोगों को साफ-साफ तो नहीं दिख रहा होगा क्लियर कि यहाँ पे एक स्क्वायरल है, लेकिन देखो यहाँ पे एक स्क्वायरल है ना, अगर आप लोगों को दिख रहा होगा ये क्या है, एक स्क्वायरल है। चूंकि NCERT बुक में ये फोटो अच्छे से नहीं छपा हुआ है इसलिए आप लोगों को ठीक से नहीं दिख पा रहा होगा मेरे प्यारे बच्चों। चलो आगे हम लोग देखते हैं क्या है। Okay dear students, now we have another topic that is species. This is very important for lower classes students as well as for the students of higher classes, ठीक है। ये छोटे बच्चों के लिए भी महत्वपूर्ण है, साथ ही साथ बड़े बच्चों के लिए भी यह महत्वपूर्ण है। आप समझने का कोशिश कीजिएगा स्पीसीज क्या है। कहते हैं कि species is a group of population which are capable of interbreeding. देखो एक खास प्रकार के जीवों का समूह, एक खास प्रकार के जीवों का समूह जो क्या इंटरब्रीडिंग करने में कैपेबल हो, मतलब प्रजनन करने में, अपने ही तरह के जीवों के साथ प्रजनन करने में सक्षम हो, इसको हम लोग क्या बोलेंगे? स्पीसीज बोलेंगे ना। आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा होगा मेरे प्यारे बच्चों। देखो जैसे कोई भी जानवर ले लो या कोई भी प्लांट ले लो, आम का जो प्रजनन के बाद जो आम का ऑफस्प्रिंग होता है, जो बच्चे होते हैं, आम की तरह ही दिखते हैं, आम के पेड़ की तरह ही दिखते हैं। साथ ही साथ एनिमल्स में जो हाथी का बच्चा होता है या गाय का जो बछड़ा होता है, एकदम गाय की तरह ही दिखता है, ठीक है। इसका कहने का तात्पर्य यही है। आगे देखो क्या है, this means that the members of a species can reproduce fertile offspring. और एक जो स्पीसीज के मेंबर होते हैं ना, मतलब एक खास प्रकार के जो समूह है जीवों का, उसके जो मेंबर होते हैं, वह जो बच्चा उत्पन्न करेगा, ठीक है, मतलब जो उसके क्या होंगे, ऑफस्प्रिंग होंगे, वे कैसे होने चाहिए, फर्टाइल होने चाहिए। कैसे होने चाहिए, फर्टाइल, मतलब वे भी अपने तरह के संतान उत्पन्न करने या प्रजनन करने के उनके अंदर भी क्षमता होनी चाहिए। Only with the member of their own species and not with members of other species. और यह क्षमता अपने ही प्रकार के स्पीसीज के साथ प्रजनन करने की होनी चाहिए, वे किसी दूसरे प्रकार के स्पीसीज के साथ प्रजनन नहीं कर सकते हैं। जैसे मान लो एक आम का पेड़ है हमारे पास, तो आम का जो पेड़ है आप देखेंगे प्रजनन के बाद वो आम के पेड़ के जैसा ही उसके क्या होते हैं, ऑफस्प्रिंग बच्चे होते हैं ना, वो इमली के पेड़ के जैसे नहीं हो सकते हैं। मैं आशा करता हूं कि आप लोग इसको अच्छे से समझ गए होंगे। Now we are going to discuss about heading 7.6। देखो यहाँ पे 7.6 में क्या बताया गया है, find out the endemic plants and animals of the region where you live. आपके एरिया में जो एंडेमिक प्लांट और animals होते हैं उनका आपको क्या बनाना है, एक लिस्ट बनाना है मेरे प्यारे बच्चों ना। अब चलो हम लोग लेते हैं दूसरा heading. Okay, now we have 7.7, it contains wildlife sanctuary. अब इसके बाद अब हम लोग किसके बारे में स्टडी करेंगे, now we are going to study about wildlife sanctuaries. Soon Paheli sees a board with Pachmarhi wildlife sanctuary. अब देखो जो पहेली है उस वो क्या होता है, जैसे ही गाड़ी आगे बढ़ती है, चूंकि वह तो जंगल में घूमने गए हैं, तो वहां पे एक हेडिंग दिखता है, उसका नाम है Pachmarhi wildlife sanctuary, written on it. और उस बोर्ड पे लिखा हुआ है ना, वो बोर्ड देखती है बच्ची। Professor Ahmed explains that killing, poaching और capturing animals in general is strictly prohibited and punishable by law in all such places. देखो प्रोफेसर अहमद बताते हैं आगे बच्चे को, प्रोफेसर अहमद एक्सप्लेन करते हैं कि किलिंग मतलब किसी भी जीव को मारना, साथ में पोचिंग मतलब उनका इलीगल हत्या करना, और कैप्चरिंग animals, ठीक है, वहां से किसी जानवर को पकड़ लेना, इन जनरल, ठीक है, सभी लोगों के लिए क्या होता है, स्ट्रिक्टली प्रोहिबिटेड होता है, पूरी तरह से मना किया हुआ रहता है, निषिद्ध रहता है, and punishable by law in all such places. किस तरह के वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज में इन सारे कामों को करने के लिए बिल्कुल मना रहता है, निषिद्ध रहता है ना। Wildlife sanctuaries like reserve forests provide protection and suitable living conditions. अब देखो यहाँ पे बताना चाह रहा है कि wildlife sanctuaries like reserve forest provide protection. अब देखो जो रिजर्व फॉरेस्ट होते हैं ना, उसी तरह से जो वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरी होता है ये क्या करता है, प्रोवाइड प्रोटेक्शन, ये प्रोटेक्शन प्रोवाइड करता है, and suitable, suitable living conditions, और जीव जंतुओं को, फ्लोरा एंड फाउना को रहने के लिए उनके लिए सुटेबल लिविंग कंडीशन का निर्माण करता है टू वाइल्ड एनिमल्स, ठीक है, वहां पे रहने वाले जानवरों के लिए। He also tells them that people living in wildlife sanctuaries are allowed to do certain activities. लेकिन वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज में जो लोग रहते हैं उनको वहां पे कुछ कार्य को संपादित करने के लिए कुछ छूट दिया जाता है। क्या किया जाता है? कुछ छूट दिया जाता है या कुछ एक्टिविटीज को वहां पे कर सकते हैं, सर्टेन एक्टिविटीज। अब वो कौन सा एक्टिविटी है? सच एज ग्रेजिंग, वे वहां पे अपने जानवरों को ले जाकर उसको चरा सकते हैं, ठीक है, by their livestock, collecting medicinal plants and firewoods. और जो वहाँ के रहने वाले रेसिडेंट्स हैं, लोकल रेसिडेंट्स, वहाँ पे क्या कर सकते हैं, अपने जानवर को चरा सकते हैं, वहाँ से कुछ मेडिसिनल प्लांट कलेक्ट कर सकते हैं, या फिर जंगल में अगर कोई फल है या फिर वहाँ से छोटी-छोटी जलावन की जो लकड़ियाँ हैं वे उसको वहाँ से ला सकते हैं। अब मेरे बच्चे आप लोग समझ गए होंगे कि वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज का क्या उपयोगिता है और इसका क्या डिफिनीशन है और इसमें क्या-क्या होता है। चलो अब हम लोग आगे समझने का कोशिश करते हैं। मेरे प्यारे बच्चों को समझ में आ रहा है सारा चीज? एनर्जी है ना, एनर्जी बनाए रखना है। चलो इधर देखो बोर्ड की तरफ। Some of the threatened wild animals like black buck. देखो कुछ थ्रेटेंड वाइल्ड एनिमल हमारे पास हैं, जैसे हमारे पास क्या है, ब्लैक बक है, व्हाइट आइड बक है, एलिफेंट है, गोल्डन कैट है, पिंक हेडेड डक है, और क्या है, घड़ियाल है, उसके बाद मार्स क्रोकोडाइल है और पाइथन है, राइनोसिरोस है, etcetera are protected and preserved in our wildlife sanctuaries. ये जितना भी नाम अभी आप पढ़े हैं ना, ये सारे जानवर क्या हैं, प्रोटेक्टेड एनिमल्स हैं। किसमें? वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज में, ठीक है। और protected and preserved in our wildlife sanctuaries. Indian sanctuaries have unique landscapes. अब देखो भारत के जो सैंक्चुरी है ना, भारत के जो सैंक्चुरीज हैं उनके पास बहुत यूनिक, बहुत ही सुंदर लैंडस्केप है। उनका जो जमीन का बनावट है बहुत ही खूबसूरत है, ब्रॉड है, ब्रॉड लेवल फॉरेस्ट्स हैं, और वहाँ पे जंगल क्या है, बहुत विस्तृत, दूर दूर तक फैले हुए जंगल हैं। Mountain forest and bushlands in deltas of big rivers. और देखो क्या है, माउंटेन्स पे क्या है, फॉरेस्ट्स हैं, और साथ ही साथ जो नदी के किनारे क्या है, वुशलैंड है, मतलब क्या घास के बड़े-बड़े मैदान हैं ना, तो ये सारे चीज भी हैं। अब आगे हम लोग समझने का कोशिश करते हैं आगे क्या दिया गया है। देखो, now it is a pity that even protected forests are not safe because people living in the neighborhood encroach upon them and destroy them. देखो ये बड़ा दयनीय या निंदनीय अवस्था है, पीटी ना, दयनीय या निंदनीय अवस्था है। वैसे व्यक्ति जो वाइल्ड लाइफ सैंक्चुरीज के इर्द गिर्द रहते हैं, उसके आसपास रहते हैं, अगल बगल में रहते हैं, ठीक है, वे क्या करते हैं, वहाँ के ज़मीन को इंक्रोच करते हैं, कब्जा में ले लेते हैं, ठीक है, और उसके बाद क्या करते हैं, वहाँ पे जो जंगल है और साथ में जो वहाँ पे रहने वाले एनिमल्स हैं वे उसको क्या करते हैं, डिस्ट्रॉय करते हैं। Children are reminded of their visit to the zoo, they recall that zoos are also places where animals receive receive protection. अब बच्चों को याद दिलाया जाता है उनके एक यात्रा के बारे में जो उन्होंने किया था, कहाँ पे, जू में, जू जहाँ पे एनिमल्स को रखा जाता है आर्टिफिशियल हैबिटेट में ना, जिसका निर्माण कौन करते हैं, जू। और जो वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज हैं या नेशनल पार्क हैं, इसमें सबसे बड़ा महत्वपूर्ण अंतर यह होता है कि जो पहले हम लोग चर्चा करते आ रहे हैं वो सब प्राकृतिक आवास हैं, कैसे, नेचुरल हैबिटेट हैं, लेकिन जो जू होता है ना, this is man made habitat. अरे बात समझ में, दिस इज आर्टिफिशियल। अब मेरे बच्चों को समझ में आ रहा होगा, ठीक है। चलो आगे हम लोग चलते हैं। कहता है what is the difference between a zoo and wildlife sanctuary. The major difference between zoo and the wildlife sanctuary is that the zoos are artificial in nature while wildlife sanctuaries are natural in nature. Both habitats are for animals but one is natural and another is artificial. समझ में आ गई बात, समझ में आ गई। जू क्या होता है, आर्टिफिशियल होता है, लेकिन वाइल्ड लाइफ सेंचुरी क्या होता है, नेचुरल हैबिटेट होता है ना। चलो now we are going to discuss about activity 7.7। आप लोगों को स्क्रीन पे दिख रहा है मेरे सारे बच्चों को। चलो अब हम लोग समझने का कोशिश करते हैं activity 7.7। What is this? Visit a nearby zoo. आप लोग अपने नजदीक के जू में जाएंगे, ठीक है, चिड़ियाघर में, और वहां पे क्या करेंगे, observe the conditions provided to the animals, were they suitable for the animals, can animals live in artificial setting. आप लोग जब जू में जाएंगे तो वहां पे देखेंगे कि एनिमल्स को रहने के लिए आर्टिफिशियल सेटिंग किया हुआ रहता है, छोटा-छोटा केज बनाया हुआ रहता है या फिर एक छोटा सा एरिया होता है जहाँ पे उनके खाने पीने के इंतजाम इंतजाम आर्टिफिशियली की जाती है। हालांकि वहाँ पे एनिमल्स रहते हैं, but those animals which is living in their natural habitats are enjoying differently, and here the animals which is staying in zoos are enjoying differently ना। दोनों अलग-अलग तरह के जीवन यापन करते हैं, दोनों के जीवन में बहुत अंतर होता है। चलो, okay students, now look at screen. Instead of their natural habitat, in your opinion, will the animals be comfortable in a zoo or in their natural habitat? As we have already discussed about this, so now we are not going to discuss about this. Our next heading is 7.8 National Park. हमारा जो अगला जो हेडिंग है वो क्या है? नेशनल पार्क है, ठीक है। On the road side there was another board. अब देखो जब बच्चे आगे बढ़ते हैं तो उनको अब एक और बोर्ड दिखता है। उस बोर्ड पे क्या लिखा हुआ है? उस बोर्ड पे लिखा हुआ है नेशनल पार्क, ठीक है। On which was written Satpura National Park. क्या लिखा हुआ है वहां पे? सतपुरा नेशनल पार्क। आप लोग सुने ना, अभी तो मैं कविता सुनाया था पहले कि सतपुरा के घने जंगल नींद में डूबे हुए से, तो उसी सतपुरा की बात यहाँ पे चल रही है। अब देखो आगे हम लोग देखते हैं इसमें क्या दिया हुआ है, थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं। Children are now eager to go there. अब बच्चे वहां पे जाने के लिए बहुत उत्सुक हो गए हैं। Madhav ji tells them that these reserves are large and diverse enough to protect whole sets of ecosystem. Madhav ji समझाते हैं बच्चों को कि ये जो रिजर्व है ये बहुत बड़ा है। क्या है? बहुत बड़ा है। और ये जो है whole set of ecosystem, ecosystem में जो जो चीज भी शामिल होता है, ठीक है, उसको थामने के लिए, अपने पास रखने के लिए सक्षम है, इनफ है, ठीक है। They preserve flora, fauna, landscape and historic objects of an area. देखो जो नेशनल पार्क होता है ना, वहाँ पे, वहाँ पे क्या-क्या चीज़ शामिल होता है उसमें। सबसे पहला नंबर तो वहाँ पे पेड़ होंगे, पेड़ पौधे होंगे, साथ ही वहाँ पे एनिमल्स होंगे, और उसके साथ-साथ वहाँ पे लैंडस्केप मतलब खूबसूरत जो वहाँ के जगह हैं, स्थलाकृति, उसको भी इसमें शामिल किया जाता है। और इसके अलावा एक बहुत ही महत्वपूर्ण बात है कि उसमें historic object of an area को भी शामिल किया जाता है। अरे बात समझ में, जैसे हमारे, अ, हमारे पास एक राज्य है जिसका नाम है झारखंड। झारखंड में एक, म, है टाइगर रिजर्व भी है और नेशनल पार्क भी है जिसका नाम है बेतला नेशनल पार्क। जब आप बेतला नेशनल पार्क में विजिट करेंगे अंदर, तो वहाँ पे एक फोर्ट बना हुआ है जिसका नाम है पलामू किला। तो इस तरह के जो नेशनल हेरिटेज या नेशनल साइट जो होते हैं वे कहाँ पाए जाते हैं? नेशनल पार्क के अंदर पाए जाते हैं। अभी जो सतपुड़ा में जो है वहाँ पे क्या हिस्टोरिक ऑब्जेक्ट, उसके बारे में अभी हम लोग आगे डिस्कस करेंगे।
देखो सतपुरा है कहाँ पे? एमपी में, सेंट्रल, सेंट्रल इंडिया में। क्या है इसमें? Satpura national park, park is the first reserve forest of India. अब सबसे महत्वपूर्ण बात यह है कि जो सतपुरा नेशनल पार्क है ये इंडिया का, यह इंडिया का फर्स्ट रिजर्व फॉरेस्ट है। कहाँ का? भारत का पहला संरक्षित जंगल है ना। आ रही बात समझ में? First reserve forest of India है। The finest Indian teak is found in this forest. और एक और महत्वपूर्ण बात यहाँ पे निकल के आ रही है कि ये जो है यहाँ पे इन, जो साल का पेड़ है ना, टीक का पेड़ है, यहाँ पे सबसे खूबसूरत टीक का पेड़ लंबा लंबा मोटा मोटा पाया जाता है। कहाँ पे? किस फॉरेस्ट में? किस फॉरेस्ट का? सतपुरा का बात चल रहा है ना। There are more than 100 national parks in India. देखो भारत में 100 से भी ज्यादा नेशनल पार्क है ना। आप लोग उसका एक लिस्ट बना सकते हैं गूगल का सहयोग लेकर के, ठीक है। आगे देखो मेरे बच्चे क्या है, अभी हम लोग बात कर रहे थे ना, अभी वही चीज है कि जो सतपुरा पार्क है उसमें और क्या-क्या है उसके बारे में अभी हम लोग देखेंगे। यहाँ पे एक rock shelter are also found inside the Satpura national park. These are evidences of prehistoric human life in the jungle. देखो यहाँ पे कुछ रॉक केव्स भी हैं, ठीक है। जंगल में पत्थर के बने हुए छोटे-छोटे क्या हैं, गुफा हैं, और उस गुफा में पहले के लोग जो पुराने जमाने प्री हिस्टोरिक जो पीपल थे वहां पे रहते थे। अरे बात समझ में। Rock painting are found in the shelters. और ये जो शेल्टर है, जो छोटे-छोटे घर बने हुए हैं या फिर केव बने हुए हैं, इनके भीतर क्या है, पत्थरों पे पेंटिंग किया गया है ना, पेंटिंग्स बनाए गए हैं। और इनकी टोटल संख्या कितनी पाई गई है, 55 rock shelters are found there, ठीक है। और ये सब कहाँ पे है, ये सब हैं कहाँ पे, पचमढ़ी बायोस्फीयर रिजर्व के भीतर। Figures of animals and men fighting. और वो जो पेंटिंग है उसमें क्या-क्या दर्शाया गया है, वहां पे दिखाया गया है मनुष्य और जानवरों के बीच में लड़ाई से संबंधित चित्र, साथ ही साथ उनके हंटिंग का चित्र कि कैसे एनिमल्स को पकड़ रहे हैं साथ में और मार रहे हैं, वहाँ पे उनके नृत्य का चित्र दिया गया है। एंड प्लेइंग म्यूजिकल इंस्ट्रूमेंट्स, और कुछ पुराने ज़माने के लोगों के वाद्य यंत्र बना-, बजाते हुए भी वहाँ पे पेंटिंग्स बनाए गए हैं। Many tribals still live in the, in the area. और अभी भी आज के ज़माने में भी बहुत सारे ऐसे ट्राइबल्स हैं जो जंगल में निवास करते हैं। आप लोग यहाँ पे आगे देखेंगे, एज चिल्ड्रन मूव अहेड, जैसे जैसे बच्चे आगे जाते हैं जंगल में, move ahead, they see a Board with Satpura tiger reserve. तो उनको एक और बोर्ड देखने के लिए मिलता है। क्या लिखा हुआ है उस पे? Satpura tiger reserve written on it, इस पे लिखा हुआ है ना। Madhav ji explains that Project Tiger was launched by the government to protect the tigers in the country. देखो जो प्रोजेक्ट टाइगर जो था ना, इसको लॉन्च किया गया था भारत में बाघों की जनसंख्या को बचाने के लिए। इसको कब लॉन्च किया गया था? 1 अप्रैल 1973 को, ठीक है, 1 अप्रैल 1973 को इसको लॉन्च किया गया था भारत में। अरे बच्चे समझ में? द प्रोजेक्ट ऑफ दिस, आगे देखो क्या है, the objective of this project was to ensure the survival and maintenance of tiger population in the country. ये जो टाइगर था ना, उसके पॉपुलेशन को इंक्रीज करने के लिए क्या किया गया था और उनके पॉपुलेशन को मेंटेन करने के लिए इसको बनाया गया था प्रोजेक्ट टाइगर को। चलो आगे देखते हैं क्या है। हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों, यहाँ पे देखो एक बच्चा है बूझो। अब ये क्या क्वेश्चन पूछ रहा है इसके बारे में थोड़ा देखिए। Are tigers still found in this forest? पूछ रहा है कि क्या अभी भी बाघ इस इन जंगलों में पाए जाते हैं? Yes, tigers are found there ना, वहां पे अभी भी बा-, बाघ पाए जाते हैं, ठीक है। I hope I can see a tiger. अब बच्चे चूंकि वहां पे घूमने के लिए निकले हैं जंगल में, तो ये आशा कर रहे हैं कि काश मुझे भी एक टाइगर दिख जाता। आप लोगों की भी इच्छा होगी ना कि हम लोग भी काश एक टाइगर देख लेते कभी जीवन में, ठीक है। और चलो अब हम लोग देखते हैं आगे क्या है। आप लोग में से कितने लोग टाइगर देखे हैं कमेंट करके हमको जरूर बताइएगा, ठीक है। मैं आशा करता हूं कि आप सभी लोग टाइगर देखे होंगे। मैं तो देखा हूं, एक बार मैं एक जू में गया था, वहां पे एक टाइगर को छू करके देखा था, ठीक है। मेरे प्यारे बच्चों, आप लोग भी कमेंट करेंगे कि आप लोग में से कितने लोग टाइगर सच में देखे हैं, जिंदा वाला ना, मरा हुआ नहीं पूछ रहे हैं, जिंदा वाला कितने लोग देखे हैं। चलो आओ आगे देखते हैं। Tiger figure 7.4 is one of the many species which are slowly disappearing. देखो टाइगर जो है ना, बाघ, उन स्पीसीज में शामिल है जो धीरे-धीरे क्या हो रहे हैं, हमारे बीच से खत्म होते जा रहे हैं, जंगल से समाप्त होते जा रहे हैं, उनकी संख्या लगातार घटते जा रही है। From our forests, but the Satpura tiger reserve is unique in the sense that a significant increase in the population of tiger has been seen here. लेकिन देखो सतपुड़ा टाइगर रिजर्व के का एक खासियत है कि वहां पे पाए जाने वाले जितने भी बाघ हैं उनका population day by day increase कर रहा है। पूरे भारत के हर एक जगह पे टाइगर का पॉपुलेशन डिक्रीज कर रहा है, जबकि सतपुड़ा नेशनल रिजर्व जो है वहां पे टाइगर की संख्या क्या हो रही है, आगे जा रही है, बढ़ रही है ना। Once upon a time, animals like lions, elephants, wild dogs.
Wild buffaloes and barasingha were also found in the Satpura National Park. देखो एक जमाना था जब सतपुड़ा नेशनल पार्क में बहुत सारे विभिन्न प्रकार के जानवर पाए जाते थे, जिनका मैंने अभी नाम लिया, लेकिन अब ये सारे वहाँ पे नहीं पाए जाते हैं, या अगर हैं भी इक्का दुक्का तो उनकी संख्या बहुत कम हो गई है। Animals whose numbers are diminishing to a level that they might face extinction are known as endangered animals. एक देखो यहाँ पे वर्ड आया है हमारे पास, दिस इज इंडेंजर्ड animals. देखो कह रहा है कि वैसे जानवर जिनकी संख्या धीरे-धीरे घट रही है, या वैसे जानवर जिन जो बहुत नज़दीक समय में, आने वाले समय में इस धरती पे लुप्त हो जाएंगे, एक भी नहीं बचेंगे, वैसे animals को हम लोग क्या कहेंगे? इंडेंजर्ड animals बोलते हैं। यहाँ से यहाँ तक, यहाँ से यहाँ तक इसका डिफिनीशन है। Animals whose numbers are diminishing to a level that they might face extinction are known as endangered animals. Is it clear? Okay students. Boojho is reminded of the dinosaurs which become extinct a long time ago. अब देखो जो बूझो है ना, उसको लोग समझा रहे हैं, माधव जी होंगे या प्रोफेसर साहब, उसको समझा रहे हैं कि धरती पे बहुत साल पहले क्या था, डायनासोर रहते थे, जो अब क्या हो गए, एक्सटिंक्ट हो गए हैं ना, अब वे धरती पे नहीं बचे हैं, उनकी प्रजाति धरती पे नहीं बची है। सर्वाइवल ऑफ सम, देखो आगे हम लोग देखते हैं क्या कहता है। हाँ प्यारे बच्चों, survival of some animals has become difficult because of disturbance in their natural habitat. देखो कुछ animals ऐसे हैं कि उनके जीवन पे संकट उत्पन्न आगे हो गया है, किसके कारण? क्योंकि उनका जो नेचुरल हैबिटेट है वे हमेशा डिस्टर्ब रह रहे हैं, ठीक है, क्योंकि ह्यूमन एक्टिविटी वहाँ पे ज़्यादा बढ़ गया है। Professor Ahmad, Ahmad tells them that in order to protect plants and animals, strict rules are imposed in all national parks. देखो अब बोलते हैं प्रोफेसर अहमद कि इस तरह के जो जानवर हैं जो एक्सटिंक्ट होने वाले हैं, या फिर वैसा नेशनल पार्क या फिर क्या बायोस्फीयर रिजर्व, वहाँ पे जो रूल्स हैं वो बहुत सख्ती के साथ इम्प्लीमेंट होने चाहिए। अरे बात समझ में? Human activities such as grazing, poaching, hunting, capturing of animals और कलेक्शन ऑफ फायरवुड्स, जितना भी ह्यूमन एक्टिविटीज़ वहाँ पे होता है, चाहे वो, वो जानवरों को वहाँ पे चराने की बात हो या फिर भोजन एकत्रित करने की बात हो या फिर फल एकत्रित करने की बात हो या मेडिसिनल प्लांट एकत्रित करने की बात हो, इन सारे चीज़ों को रोक देना चाहिए सरकार को, ठीक है।
चलो स्टूडेंट्स, अब आगे हम लोग देखते हैं। Are only big animals facing extinction. अब बच्ची यहाँ पे पूछ रही है कि जो ये बड़े जानवर ही क्या एक्सटिंक्ट हो रहे हैं? Are only big animals facing extinction? नहीं, ऐसी बात नहीं है। जो छोटे जानवर हैं वे भी एक्सटिंक्शन के करीब हैं, और बल्कि आप कह सकते हैं कि small animals are more endangered ना, जो छोटे जानवर हैं उनको ज़्यादा खतरा है बड़े जानवरों के अपेक्षा। ऐसा क्यों है? सोचो, तुम खुद ही सोचो। देखो, एक सांप होता है ना, सांप एक छोटा होता है और जैसे ही आपके घर के आसपास आता है, आपको नाग हो या कोई दूसरा सांप हो जैसे करैत हो, तो आपको डस न ले, इस डर से आप उसको क्या करते हैं, मार देते हैं, मारते जाते हैं। तो इस तरह से क्या होता है कि उसका जो स्पीसीज है वो खतरे में पड़ जाता है। अरे बात समझ में? तो जो छोटे animals हैं ना, उनके समाप्त होने की धरती पर से संभावना ज़्यादा है। Madhav ji tells Paheli that small animals are much more in danger of becoming extinct, जैसा कि मैं आपको समझा दिया, देन द बिगर animals. अब क्यों ज़्यादा खतरा है छोटे जानवरों को समाप्त होने की, मैंने पहले ही समझा दिया। At times we kill snakes, frogs, lizards, bats and all ruthlessly, ठीक है, बड़ी निर्दयता के साथ हम लोग जो छोटे जीव रहते हैं उनको हम लोग मार देते हैं, without realising their importance in the ecosystem. ये मैं पहले ही आपको बता दिया हूं कि जितने भी जीव हैं उनका इकोसिस्टम में एक महत्वपूर्ण योगदान होता है। वे फूड चेन और फूड वेब का निर्माण करते हैं, और अगर एक भी जीव को हम लोग मार दें तो फूड चेन बिगड़ जाएगा और फूड वेब बिगड़ जाएगा, और उससे इकोसिस्टम का बैलेंस भी क्या हो जाएगा, खराब हो जाएगा। इसलिए उनका बहुत इंपॉर्टेंस होता है। By killing, killing them we are harming ourselves, उनको मार करके हम लोग अपने आप को ही नुकसान पहुंचा रहे हैं। They might be small in size but their role in the ecosystem can not be ignored. वे देखने में छोटे हो सकते हैं लेकिन उनका इकोसिस्टम में बहुत बड़ा रोल होता है, ठीक है। They form part of food chain and food webs, जैसा कि मैं पहले ही आप लोगों को बता चुका हूं, जिसके बारे में आप लोग class 7 में स्टडी कर चुके हैं। Now we have another heading that is ecosystem. अब देखो, एक मेरे पास हेडिंग है और एक वर्ड है यहाँ पे इकोसिस्टम, इसको अच्छे से समझने का कोशिश करोगे। An ecosystem is made of all the plants, animals and micro organisms. एक जो इकोसिस्टम होता है उसमें कौन-कौन से चीज शामिल होते हैं? Plants, animals and micro organism शामिल होते हैं। इसी से वह मिलकर बनता है। In an area along with, और किसके साथ साथ, non living components such as climate, soil, river and deltas. देखो, लिविंग और नॉन लिविंग थिंग्स के कॉम्बिनेशन से इकोसिस्टम का निर्माण होता है। लिविंग थिंग्स में कौन-कौन आ गए? Plants, animals and micro organisms, और किसी खास क्षेत्र में पाए जाने वाले non living components such as climate, soil और रिवर और डेल्टा जो हैं, इनके कॉम्बिनेशन से किस चीज़ का निर्माण होता है? इकोसिस्टम का निर्माण होता है, ठीक है।
हाँ तो मेरे प्यारे बच्चों, हम लोग अभी क्या पढ़ रहे थे? इकोसिस्टम के बारे में पढ़ रहे थे। अब चलो हमारा जो नेक्स्ट हेडिंग है, हेडिंग है, now we have next heading that is red data book. अब हम लोग किसके बारे में पढ़ेंगे? रेड डेटा बुक के बारे में पढ़ेंगे। इसमें क्या है, Professor Ahmed explains about red data book to the children. जो प्रोफेसर, प्रोफेसर अहमद हैं वो रेड डेटा बुक के बारे में बच्चों को समझाते हैं। He tells them that red data book is the source book which keeps a record of all the endangered animals and plants. Professor Ahmed बताते हैं, देखो कि एक ऐसा बुक है जिसमें वैसे प्लांट्स और एनिमल्स के बारे में रिकॉर्ड रखा जाता है जो क्या है, इंडेंजर्ड हैं, मतलब जिनके भविष्य में विलुप्त हो जाने की संभावना बहुत प्रबल है, अत्यधिक है कि वे भविष्य में इस धरती पे नहीं बचेंगे। ठीक है, अब आगे कहता है कि red data book is maintained internationally by an organisation that is International Union for Conservation of Nature. आ रही है बात समझ में? और ये कब से बन रहा है? कब से? 1948 से आया ना एग्जिस्टेंस में। India also maintains red data book for plants and animals found in India. Okay, now we are going to take sub heading that is migration. ठीक है, अब हम लोग पढ़ेंगे माइग्रेशन के बारे में। देखो ये जो टॉपिक है ना माइग्रेशन, ये बहुत इंटरेस्टिंग है। ठीक है, अभी हम लोग जब इस पे चर्चा करेंगे तो आप लोगों को भी बहुत इंटरेस्टिंग लगेगा। The excursion party then enters deeper into the forest under the guidance of Madhav ji. They sit near the Tawa reservoir to relax for some time. Paheli observes some of the birds near the river. देखो क्या होता है, अब जो बच्चे हैं वो क्या होते हैं, जंगल के अंदर और बहुत अंदर प्रवेश करते हैं। वहाँ पे तवा परियोजना था, तया, तवा परियो-, परियोजना था। तवा परियोजना में क्या था, जो तवा नदी है ना उसके ऊपर एक बांध बनाया गया है, रिजर्वायर है, और वहीं पे बच्चे लोग रुकते हैं और उसके नज़दीक में क्या करते हैं, वे देखते हैं कि कुछ वहाँ पे पंछी क्या है, वहाँ पे कुछ जो पंछी हैं, बर्ड्स हैं, वो क्या है, घूम रहे हैं, विचरण कर रहे हैं। ठीक है, Madhav ji tells the children that these are migratory birds. तब माधव जी समझाते हैं, जब बच-, बच्चे उन पंछियों को देखकर क्या होते हैं, बहुत प्रसन्न हो जाते हैं। तो माधव जी बच्चों को समझाते हैं कि दीज आर माइग्रेटरी बर्ड्स। ठीक है, मतलब एक ऐसे पंछी है, प्रवासी पंछी है। माइग्रेटरी का अर्थ क्या है, प्रवासी, मतलब दूसरे जगह से। प्रवासी का अर्थ होता है जो अपने नेचुरल हैबिटेट को छोड़ करके दूसरे जगह क्या कर गया, चला गया ना, उसको हम लोग कहते हैं प्रवासी। यार ये बात समझ में। तो जो वहां पे तवा परियोजना के पास जो बच्चे पंछी देख रहे थे वो कैसे बर्ड थे, माइग्रेटरी बर्ड थे, यानी कि वे दूसरे जगह से उड़ करके यहाँ पे आए हुए थे। These birds have flown here from other parts of the world. ये कहाँ से आए थे, दूसरे जगह से, दूसरे पार्ट से आए थे वर्ल्ड के। ठीक है, Migratory birds fly to far away areas every year during a particular time because of climatic changes. देखो क्या होता है, जो माइग्रेटरी माइग्रेटरी बर्ड्स होते हैं ना, वो साल के किसी खास पर्टिकुलर सीजन में क्या होता है, अपने नेचुरल हैबिटेट को छोड़ करके किसी दूसरे जगह जाते हैं। कहाँ जाते हैं? किसी दूसरे जगह जाते हैं ना। किस लिए जाते हैं? फॉर रिप्रोडक्शन, ठीक है, अपने अंडा देने के लिए जाते हैं। और वहां से जब उनका हैच आउट हो जाता है छोटा बेबी, तो उसको लेकर के फिर वो क्या होते हैं, अपने जब आ जाता है फेवरेबल कंडीशंस उनके हैबिटेट में, तो वहाँ पे वे वापस आ जाते हैं, ठीक है। कहता है कि migratory birds fly to far away areas every year during a particular time because of climatic changes. चूंकि क्लाइमेट में जो चेंज आता है उसके चलते एक जगह से दूसरे जगह चले जाते हैं। They fly for laying eggs, वो कहाँ किस लिए जाते हैं? फॉर लेइंग एग्स, अंडा देने के लिए जाते हैं दूसरे जगह। As the weather in their natural habitat becomes very cold, चूंकि होता क्या है कि जनरली कुछ साइबेरियन क्रेन्स इंडिया आते हैं, ठीक है, तो साइबेरिया में क्या होता है ड्यूरिंग विंटर सीजन वहाँ पे जो वेदर होता है बहुत कोल्ड होता है, ठीक है, बहुत ठंड वहाँ पे पड़ता है, तो उस कंडीशन में उनका जो एग है उसका हैचिंग नहीं हो सकता है। तो उस कंडीशन में क्या होता है कि वो वहाँ से माइग्रेट करके और इंडिया आते हैं, क्योंकि उस समय इंडिया का क्लाइमेटिक कंडीशन फेवरेबल होता है, किसके लिए? बर्ड्स के लिए, ठीक है। अब कहता है कि birds who cover long distances to reach another land are known as migratory birds. अब देखो migratory birds, sorry migratory birds किसे कहा जाएगा? हाँ तो चलो देखो माइग्रेटरी बर्ड्स किसे कहा जाएगा? कहता है कि birds who cover long distances to reach another land are known as migratory birds, ठीक है। वैसे पंछी जो क्या अंडा देने के लिए एक जगह से बहुत अपने नेचुरल हैबिटेट से बहुत दूर तक का यात्रा क्या करते हैं, तय करते हैं, ऐसे बर्ड्स को हम लोग कैसा बर्ड्स बोलते हैं? ऐसे बर्ड्स को हम लोग बोलते हैं migratory birds. As Paheli learn in class 7, और इसके बारे में पहेली class 7 में ही पढ़ ली है, यानी कि आप लोग मेरे प्यारे बच्चे भी इसे class 7 में पढ़ चुके होंगे, ठीक है। आप लोगों को अच्छे से समझ में आ रहा है। चलो अब हम लोग देखते हैं। कहता है नेक्स्ट सब हेडिंग हमारे पास है रिसाइकलिंग ऑफ पेपर। क्या है? Recycling of paper. Professor Ahmed draws attention of the children to another cause of deforestation. अब प्रोफेसर अहमद जो है ना मेरे प्यारे बच्चों, वो क्या करते हैं, बच्चों का अटेंशन क्रिएट करते हैं किस ओर, एक और कारण की ओर जो डिफॉरेस्टेशन के लिए जिम्मेवार है, ठीक है। चलो, he tells them that it takes 17 full grown trees to make 1 ton of the paper. Professor Ahmed बच्चों को समझाते हैं कि एक टन पेपर बनाने के लिए पूरी तरह से मैच्योर 17 ट्रीज को क्या करना पड़ता है, कट डाउन करना पड़ता है, ठीक है। Professor Ahmed also tells that paper can be recycled 5 to 7 times for use. अब देखो जो पेपर है ना, जिसको हम लोग यूज करते हैं लिखने के लिए, उसको कितना 5 टू 7 टाइम क्या किया जा सकता है, रिसाइकल किया जा सकता है मेरे बच्चों, ठीक है। जिस कॉपी पे आप लिखते हैं उस कॉपी को क्या होता है, हम लोग लिखने के बाद उसे बेच देते हैं या कबाड़ी वाले उसको ले जाते हैं और फिर उसका क्या होता है, रिसाइकलिंग होता है। आफ्टर रिसाइकलिंग वो फिर से मार्केट में आ जाता है, जिस पे हम लोग फिर से लिख सकते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे प्रोफेसर अहमद बच्चों को यही समझाने का कोशिश कर रहे हैं। Times for use if each student saves at least one sheet of paper in a day. अब आगे प्रोफेसर अहमद बताते हैं कि यदि एक बच्चा एक दिन में एक सीट को भी क्या करता है, सेव करता है, ठीक है, we can save many trees in a year. तो हम लोग एक साल में बहुत सारे पेड़ को क्या कर सकते हैं, सेव कर सकते हैं। We should save, reuse used papers and recycle it. हम लोगों को क्या करना चाहिए, पहले तो हम लोगों को पेपर कम से कम खर्च करना चाहिए, ठीक है। यदि हम पेपर खर्च भी कर रहे हैं तो उनका फिर से क्या करना चाहिए, रीयूज करना चाहिए, मतलब रिसाइकल करना चाहिए, ताकि वो फिर से क्या हो सके, रीयूज हो सके, ठीक है। By this we not only save trees but also save energy and water needed for manufacturing of paper. देखो क्या होता है, इस तरह से जब हम लोग यूज करते हैं पेपर का तो क्या होता है ना, हम सिर्फ इस तरह से पेड़ पौधे को सेव करते हैं बल्कि हम एनर्जी भी बचाते हैं, क्योंकि पेपर बनाने में बहुत सारा एफर्ट लगता है, ठीक है। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, एनर्जी भी सेव करते हैं और वाटर भी सेव करते हैं, चूंकि recycling, for the recycling of the paper we need lots of water. अरे ये बात समझ में, तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, we save water in this way. By this we not only save trees but also save energy and the water needed for manufacturing paper. Moreover, the amount of the harmful chemicals used in paper making will also be reduced. और देखो क्या होता है, for making papers we use different type of chemicals. So when we recycle the papers we also what? Save our earth and ourselves from harmful chemicals ना। तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं, जब हम लोग रिसाइकलिंग करते हैं पेपर का तो उसमें क्या होता है, या फिर कम यूज करते हैं तो उससे क्या होता है, जो हार्मफुल केमिकल का उपयोग बार-बार होता है उससे भी हम लोग बच सकते हैं। चलो अब हम लोग देखते हैं आगे क्या है। Is there any permanent solution to the problem of deforestation? Yes, there are lots of solution for, for, for saving deforestation ना। डिफॉरेस्टेशन से बचने के लिए हम लोगों के पास बहुत सारा सॉल्यूशन है। जैसे क्या है, सबसे पहले तो एफॉरेस्टेशन है हमारे पास। हम लोग क्या कर सकते हैं, ट्रीज हम लोग लगा सकते हैं कंटिन्यूअसली। और क्या कर सकते हैं, we can reduce the use of the papers. अरे बात समझ में। और हम लोग क्या कर सकते हैं, we can Use computers and many other gadgets for writing on, ठीक है। और हम लोग और भी दूसरे दूसरे गैजेट्स का उपयोग करके क्या कर सकते हैं, उस पर लिख सकते हैं, जिससे पेपर का यूज कम से कम हो मेरे बच्चों ना। चलो अब हम लोग आगे लेते हैं our next sub heading, that is reforestation. क्या है? रिफॉरेस्टेशन ना। कहता है Professor Ahmed suggests that the answer to deforestation is reforestation, that is reforestation. आ रही है बात समझ में? Professor Ahmed suggest that answer to deforestation is reforestation. जो डिफॉरेस्टेशन है उसके बदले में हम लोग क्या कर सकते हैं, रिफॉरेस्टेशन कर सकते हैं, मतलब पुनः पेड़ हम लोग लगा सकते हैं। जो पेड़ काटा जा चुका है उसके जगह पे फिर से हम लोग पेड़ लगा सकते हैं। Reforestation is restocking of the destroyed forest by planting new trees. Reforestation क्या होता है? रिफॉरेस्टेशन है restocking of destroyed forest by planting new trees. जो पुराने पेड़ कट गए हैं उसके जगह पे नए पेड़ को लगा देना। The planted trees should generally be of the same species which we are found in that forest. लेकिन देखो जब हम लोग पेड़ लगाते हैं ना मेरे बच्चे, तो क्या होता है, जो पेड़ कटा है तो उसके जगह पे अगर हम लोग दूसरे स्पीसीज का पेड़ वहाँ पे लगाएँगे तो वो पेड़ उतने अच्छे से ग्रो नहीं करेगा। क्यों? देखो जो जंगल में पेड़ उगते हैं ना, वे खास तरह के क्लाइमेटिक कंडीशन के कारण वहाँ पे ग्रो करते हैं। जंगल में जो पर्टिकुलर जगह पे जो स्पीसीज ग्रो करता है, तो वहाँ पे हम लोग उसी तरह के स्पीसीज का अगर पेड़ को लगाते हैं तो उसके ग्रो करने का और अप-, अपने मैच्योर होने का चांस बहुत अधिक बढ़ जाता है। वायब-, वायबिलिटी रेट क्या हो जाता है उसका, बहुत अधिक बढ़ जाता है ना। तो इसलिए वहाँ पे हम लोग क्या करते हैं, सेम स्पीसीज के प्लांट को क्या करते हैं, फिर से लगाते हैं। We should plant at least as many trees as we cut. हम लोगों को उतना प्लांट तो लगाना ही चाहिए जितना प्लांट हम लोग क्या करते हैं अपने जीवन में काट देते हैं। Reforestation can take place naturally also, ठीक है। देखो कभी-कभी क्या होता है, समटाइम अगर हम लोग जंगल को क्या छोड़ दें इसी तरह से, जहाँ पे क्या हुआ है, डिफॉरेस्टेशन हुआ है, अगर हम लोग उसको छोड़ दें ऐसे ही खाली, तो नेचर जो है क्या करती है, ऑटोमेटिकली वहाँ पे प्लांट्स को ग्रो होने में मदद करती है और वहाँ पे प्लांट की जो संख्या है रिस्टोर हो जाती है। If the deforested area is left undisturbed it restable-, restabilizes itself in natural reforestation, there is no role of human beings, ठीक है। तो इस तरह से वहां पे क्या होगा, फिर से जो फॉरेस्ट है वो स्टेब्लिश हो जाएगा ना। In natural reforestation there is no role of human beings, we have already caused Tremendous damage to our forest if we have to. देखो हम लोग पहले ही जंगल को क्या किए हैं, बहुत अधिक नुकसान पहुंचा चुके हैं। पहले ही हम लोग क्या किए हैं, बहुत अधिक नुकसान पहुंचा चुके हैं और आगे मेरे बच्चों हम लोग नहीं चाहेंगे कि हम लोग अपने जंगल को क्षति पहुंचाएं। Retain our green wealth for future generation, plantation of more trees is the only option. और जो हमारे भविष्य में आने वाले बच्चों की पीढ़ियां हैं, वो जो ये हरे रंग का सोना है ना, ग्रीन गोल्ड, इस, ये इसका दर्शन उनको भी हो सके, इसके लिए हम लोगों को क्या करना चाहिए, अधिक से अधिक प्लांट लगाना चाहिए। Professor Ahmad told them that in India we have the forest conservation act. हम लोग भारत में क्या है, भारत में फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट बनाया गया है ना, जंगल को बचाने के लिए कुछ नियम कानून बनाए गए हैं। This act is aimed at preservation and conservation of natural forests and meeting the basic needs of the people living in or near the forest. देखो ये जो फॉरेस्ट कंजर्वेशन एक्ट है ना, इसमें तो हम लोग जंगल का को सुरक्षित करते ही हैं, साथ ही साथ उसके आसपास के एरिया में जो लोग निवास करते हैं वे भी क्या होता है, जब फॉरेस्ट कंजर्व होगा तो उनका भी जो लाइफ, लाइफ है ना वो क्या होगा, इम्प्रूव होगा, मतलब उस, उनका जो जीवन स्तर है उसमें क्या होगा, सुधार होगा, ठीक है। आफ्टर सम रे-, रेस्ट, और देखो कुछ समय आराम करने के बाद क्या होता है, Madhav ji asks the children to start heading back because it is not advisable to stay in the jungle after sunset. देखो क्या होता है, after sunset the activity of wild animals increases in the jungle. जब सनसेट हो जाता है तो जंगल में वाइल्ड एनिमल्स की एक्टिविटी बढ़ जाती है मेरे प्यारे बच्चों, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, इसीलिए प्रोफेसर अहमद उनको क्या बता रहे हैं बच्चों को, कहते हैं कि अब शाम ढलने लगा है, अब हम लोगों को किधर चलना चाहिए, अपने घर की ओर प्रस्थान करना चाहिए। On getting back Professor Ahmad and the children thank Madhav ji for guiding them through this exciting experience, ठीक है। अब क्या होता है कि after coming back to their homes, ठीक है, बच्चे क्या करते हैं, माधव जी को धन्यवाद देते हैं, जो फॉरेस्ट के कर्मचारी थे माधव जी, उनको धन्यवाद देते हैं। किस लिए? क्योंकि पूरे जंगल में इन सारे बच्चों को गाइड कौन कर रहा था, who was guiding all the students, it was Mister Madhav ji ना। तो इस तरह से हम लोगों का ये चैप्टर क्या हो गया, in this way this chapter ends. Now we have quick revision notes. तो चलो इसको हम लोग एक बार थोड़ा सा देख लेते हैं कि हम लोगों ने क्या पढ़ा।
What did we study? अब हम लोग एक बार देखते हैं इसको मेरे प्यारे बच्चों ना। Wild life sanctuary, national parks and biosphere reserves are names given to the areas meant for conservation and preservation of forest and wild animals. ठीक है, अब देखो वाइल्ड लाइफ सेंचुरी हो गया हमारे पास, या फिर नेशनल पार्क हो गया, या फिर बायोस्फीयर रिजर्व जो हो गया, are names given to the areas meant for conservation and preservation of the forest and wild animals. ये किसके लिए होते हैं? ये जो तीन नाम हमारे पास हैं ये कंजर्वेशन और प्रिजर्वेशन के लिए होते हैं। किसको? वाइल्ड लाइफ को ना। ठीक है। Biodiversity refer to the variety of living organism in a specific area. अब नया टर्म है हमारे पास बायोडाइवर्सिटी, हालांकि हम लोग इसके बारे में पढ़ लिए हैं, फिर भी हम लोग एक बार फिर से क्विक रिवीजन कर लेते हैं कि बायोडाइवर्सिटी क्या होता है। एक खास जगह पे पाए जाने वाले प्लांट्स और एनिमल्स की जो स्पीसीज हैं उनको हम लोग क्या कहते हैं? बायोडाइवर्सिटी बोलते हैं। ठीक है, अब बोल आगे देखते हैं, plants and the animals of a particular area are known as the flora and fauna. देखो जो प्लांट्स है एक पार्टिकुलर एरिया का उसको हम लोग बोलते हैं फ्लोरा, और जो एनिमल है एक पार्टिकुलर एरिया का उसको हम लोग क्या बोलते हैं? फाउना बोलते हैं। Endemic species are found only in a particular area. अब देखो इंडेमिक स्पीसीज कहने का तात्पर्य है कि एक विशिष्ट क्षेत्रीय पौधा मतलब वैस या जानवर, वैसा पौधा या जानवर जो एक खास जगह पे ही पाया जाता है और दूसरे जगह पे वो नहीं पाया जाता है, वैसे प्लांट और एनिमल्स को हम लोग क्या बोलते हैं? इंडेमिक स्पीसीज बोलते हैं। क्या बोलते हैं? इंडेमिक स्पीसीज बोलते हैं। अब कहता है endangered species are those which are facing the danger of extinction. Endangered species वैसे स्पीसीज को बोला जा रहा, बोला जाता है जिनके भविष्य में धरती पे बचे रहने की संभावना बहुत कम है ना, वो क्या हो जाएंगे? यहाँ से विलुप्त हो जाएंगे। Now we have red data book contains a record of endangered species. जो रेड डेटा बुक होता है उसमें हम लोग किसका रखते हैं रिकॉर्ड? इंडेंजर्ड स्पीसीज का ना। वैसे जो विलुप्त होने के कगार पे हैं वैसे स्पीसीज का हम लोग इसमें क्या करते हैं? रिकॉर्ड रखते हैं। Now we have migration is the phenomenon of movement of a species from its own habitat to some other habitat for a particular time period every year for a specific purpose like breeding. देखो जो हमारे पास नेक्स्ट हेडिंग है दैट इज माइग्रेशन। माइग्रेशन क्या है? माइग्रेशन एक प्रक्रिया है जिसमें क्या होते हैं, जो कोई एनिमल हो या फिर बर्ड्स हो, वो एक जगह से मतलब अपने नेचुरल हैबिटेट को छोड़ करके किसी दूसरे हैबिटेट में जाते हैं, चूँकि उसमें क्लाइमेटिक कंडीशन फेवरेबल नहीं होता है, किस लिए? उनके ब्रीडिंग के लिए। तो दूसरे जगह के क्लाइमेटिक कंडीशन में जाते हैं ताकि वहाँ पे ब्रीड कर सके और वे अपने बच्चे का प्रजनन कर सके। ठीक है, अब हमारे पास नेक्स्ट है reforestation is the restocking of destroyed forest by planting new trees. Reforestation क्या है? रिफॉरेस्टेशन में जो प्लांट कट गया है पहले, उसके जगह पे नए पौधे नए प्लांट को लगाने की प्रक्रिया संपन्न की जाती है। इस तरह से मेरे प्यारे बच्चों ये चैप्टर खत्म हो गया। देखो हम लोग जो भी चैप्टर कर रहे हैं ना उसको तीन तरह से पढ़ेंगे। सबसे पहले तो हम लोग NCERT बुक से पूरा क्लियर लाइन बाय लाइन पढ़ते हैं, उसके बाद इसका नोट्स पढ़ेंगे, उसके बाद इसका क्वेश्चन आंसर करेंगे। इसलिए जो भी मेरा वीडियो होना लास्ट तक देखेंगे और इंतजार करेंगे अगले नेक्स्ट वीडियो का। तो मेरे प्यारे बच्चों, आप हमको लाइक करेंगे, कमेंट करेंगे और इसको शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। और मैं आपके टोटल चैप्टर का एक एक करके बारी बारी से फिजिक्स का, केमिस्ट्री का, बायोलॉजी का और पूरे साइंस, साइंस को कवर करने का कोशिश करूंगा। Thank you, thank you very much.